So hey guys and welcome back to your channel Exam Republic. आपका अपने चैनल Exam Republic पे एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में कहा था, जिसमें कि हमने industrial relations पे देखा था, पूरा कंप्लीट कवर करा था APFC और ए और ईओ एग्जाम के लिए। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ LABOUR LAWS IN INDIA। ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, तो इसको डिस्कस करने वाले हम आज डिटेल में सारे के सारे जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, LABOUR LAWS हैं, जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, सिर्फ वही मैं आज सारे कवर करने वाला हूं। दो तीन घंटे में जितने में भी टाइम लगेगा इसमें हम सारे के सारे LABOUR LAWS देखेंगे। लेकिन दोस्तों मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा, आप सारे के सारे एक साथ मत देखना वीडियो, क्योंकि उससे क्या होगा, आपको कंफ्यूजन हो सकती है, आप बीच में थक भी सकते हो। तो मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप दो सिटिंग में इसको देखना, आधा अभी देख लो, आधा आप एक या दो घंटे बाद देख लेना या इवनिंग में देख लेना, जैसे भी आपको टाइम लगे, थोड़ा गैप देखने कितना, क्योंकि कुछ प्रोविजन से आपको कंफ्यूजन हो सकती है। मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपको ये बहुत सरल तरीके से बताऊं और सिर्फ इंपॉर्टेंट के टॉपिक ही मैं कवर करूंगा। हमेशा की तरह आपको जैसे पता है, मैं सारे आपको नहीं डिटेल देने वाला हूं, सिर्फ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स देने वाला हूं। चाहूं तो मैं आपको इसमें पूरा का पूरा अगर LABOUR LAWS हम एक हफ्ता भी लगातार डिस्कस करें तो भी खत्म नहीं होंगे। तो सिर्फ इंपॉर्टेंट ही हम डिस्कस करेंगे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि मोटिव UPSC का ये नहीं है कि आप एक लेबर लॉयर बन जाएं, सिर्फ यही जानना है, उनका मेन मोटिव है कि आपको बेसिक LABOUR LAWS पता है। तो इसी बात पे फोकस करते हुए अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं आज ये LABOUR LAWS आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं, सिर्फ एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों हमेशा की तरह यही कहूंगा, वीडियो को अंत तक देख लेना। अगर आपको पसंद आए, आपको लगे कि हाँ हमने कुछ मेहनत की है इस वीडियो बनाने में, आप तक ये इंफॉर्मेशन पहुंचाने में, और आपको यूजफुल लगे आपके एग्जामिनेशन के हिसाब से, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, एज वही एक एक्चुअल रिवॉर्ड भी होता है हमारा इतनी मेहनत करने का। अगर नहीं करोगे तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर आप करोगे तो उससे हमें मोटिवेशन भी मिलती है और हमारे लिए वो एक रिवॉर्ड भी होता है, क्योंकि अगर सपोज करो दो घंटे की भी वीडियो है तो कम से कम उसमें दस घंटे लगते हैं उसको बनाने के लिए, डेटा ढूंढने से लेके उसको बनाने तक और एडिट करने तक। तो अगर आपको लगे रिवॉर्ड तो आप हमें जरूर रिवॉर्ड करना। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं हम आज का ये वीडियो। जैसे कि मैंने कहा सिर्फ इंपॉर्टेंट ही देखेंगे, तो मेरे हिसाब से दोस्तों जो आप पिछले ट्रेंड भी देखेंगे पेपर का, उसके हिसाब से जो इंपॉर्टेंट लॉज हैं, तो रीसेंट अमेंडमेंट्स होती है ना जनरली वही पूछते हैं एग्जाम के अंदर, जो इंपॉर्टेंट चेंजेस लाए जाते हैं। तो अभी रिसेंटली बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चार LABOUR LAWS, चार लेबर कोड्स रादर, उसमें सारे जो इंपॉर्टेंट LABOUR LAWS है ना उनको कंसोलिडेट कर दिया गया है। तो हम वो चार कोड देखेंगे और उसके बाद मैं आपको एक और इंपॉर्टेंट लेबर लॉ बताऊंगा जो उन चार कोड में मेरे को नहीं दिखा है, तो वही हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप चाहते हैं कि वो पुराना वाला भी देखना चाहते हैं, पुराने जो LABOUR LAWS हैं उनको कोड्स के अंदर जब अमेलगमेट कर दिए गए हैं तो उनको रिपील हो गए हैं वो ऑटोमेटिकली, तो उनको देखने कोई फायदा नहीं है, उनसे आपको कंफ्यूजन ही बढ़ेगी। और बस मैं आपको जो इंपॉर्टेंट चेंजेस है ना, अगर पिछले लॉ में क्या था और अब क्या है, वो पूछ सकते हैं एग्जामिनेशन में, तो मैं वो आपको साथ साथ बताता रहूंगा, लेकिन मैं पुराने वाले डिस्कस नहीं करने वाला हूँ। वो मेरे पास ऑलरेडी मैंने पीपीटी बना रखी है, जबकि उसकी मैं फिर भी आपको एक्स्ट्रा नहीं देने वाला हूँ इसके अंदर, क्योंकि वो मेरे ख्याल से यूजफुल नहीं है, ठीक है। मेरे को तो अगर मैं सारा बनाऊँ तो वीडियो चार पांच घंटे की कर सकता हूँ, लेकिन उससे कोई फायदा नहीं है, आप तक गलत डेटा नहीं पहुंचाना है मुझे, ठीक है। मतलब मतलब वो ऑब्सोलीट डेटा है, उसका कोई यूज नहीं होगा। तो चार कोड्स देखेंगे हम इंपॉर्टेंट, और बेसिक से शुरू करते हैं। पहले टॉपिक्स देख लेते हैं हम कौन कौन से कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो कौन कौन से टॉपिक्स है, पहले कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस बता दूंगा मैं आपको, बेसिक बताऊंगा, बिल्कुल बेसिक, फंडामेंटल राइट, डीपीएसपी बताऊंगा बस। बाकी अगर आप डिटेल में पॉलिटी देखना चाहते हैं तो उसकी वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं मैं, उसकी पूरी सीरीज है वो आ, वो आप देख सकते हैं, काफी अच्छी सीरीज है। हालांकि वो मेरी शुरुआती जब चैनल स्टार्ट किया था उस टाइम की है, तो थोड़े आपको उसमें मतलब पीपीटी आपको क्रूड लग सकती है, पर इंफॉर्मेशन उसके अंदर पूरी है। तो उसका लिंक इस समय आपकी टॉप राइट स्क्रीन पे फ्लैश कर रहा होगा, उसको क्लिक करके आप वो पूरी सीरीज देख सकते हैं। तो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन बेसिक से स्टार्ट करेंगे हम। LABOUR LAWS का इंट्रोडक्शन लेंगे, लेबर कोड रादर, जो 2019-20 में इंप्लीमेंट हो गए हैं, ठीक है। ये चार कौन कौन से कोड्स हैं, कोड्स ऑन वेजेस 2019, ये 2019 में इंप्लीमेंट हुआ था। फिर तीन और कोड्स थे, social security, industrial relations, occupation safety health and working conditions code, ये तीनों 2020 में हुए थे। इनको हम डिस्कस करने वाले। ये चार इंपॉर्टेंट कोड्स हैं, इसके अंदर 29 LABOUR LAWS को इकट्ठा कर दिया, कंसोलिडेट कर दिया गवर्नमेंट ने, ठीक है। और लास्ट में जो अप्रेंटिसेस एक्ट है 1961 का, ये मेरे को कहीं मिला नहीं इन चारों कोडों में, तो इसके लिए मैंने ये कवर करने के लिए सोचा ये इंपॉर्टेंट रह सकता है, तो ये मैं आपको लास्ट में एक दो स्लाइड में बता दूंगा कि क्या है। तो ये बेसिक सात टॉपिक हैं, वीडियो अंत तक देखना, पसंद आए तो लाइक जरूर दबा देना, ठीक है। कहीं पे भी आपको लगे कि कुछ मेहनत करिए तो लाइक कर देना वीडियो को, ठीक है। तो शुरू करते हैं, सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस देख लेते हैं, ठीक है। संवैधानिक प्रावधान तो हिंदी में भी रहेगा, दोनों तरफ जैसे हमेशा रहता है वीडियो, हिंदी और इंग्लिश दोनों में, ठीक है। ठीक है, तो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस किसके अंदर दिए गए हैं? बेसिकली फंडामेंटल राइट्स जो कि पार्ट थ्री में है, और पार्ट फोर में directive principle of state policies है। तो इनमें ही ये लेबर को एक्नॉलेज किया गया है, डिग्निटी ऑफ ह्यूमन लेबर, ठीक है, और उनके इंटरेस्ट को सेफगार्ड करना है लेबर के। तो ये दिए गए हैं। इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स कौन कौन से हैं? आर्टिकल 16, 19, 23, 24, ये फंडामेंटल राइट्स हैं। मैं आपको स्लाइड में बता दूंगा कौन कौन से, अगर आपको नहीं पता अभी तक। आर्टिकल 39, 41, 42, 43, 43 है। तो ये क्या है, बेसिक एक जनरल ओवरव्यू ले लेते हैं। तो पार्ट थ्री जैसे मैंने कहा फंडामेंटल राइट्स पे है, आपको पता ही होगा, संविधान मौलिक अधिकारों पे, ठीक है। आर्टिकल 16 क्या कहता है, राइट टू इक्वालिटी वाला है ये पार्ट। तो equality of opportunity in matters of public appointment, ठीक है, सार्वजनिक रोजगार के मामलों में अवसरों में समानता, ठीक है। तो आर्टिकल 16 ये कहता है।
राइट टू फ्रीडम वाला है आर्टिकल 19, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है पॉलिटी में जो आपने पढ़ा ही होगा ये, ठीक है, प्रोटेक्शन ऑफ सर्टेन राइट। तो इसका जो जी सब क्लॉज है ना 19 का जी, ये कहता है to practice any profession और to carry any carry out any occupation और ट्रेड और बिजनेस, ठीक है, कोई पेशा अपनाना या कोई पेशा या व्यापार या व्यापार करने के लिए ये आपको एक फंडामेंटल राइट देता है, right free right to freedom article 19 में, ठीक। 23 और 24 राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन है ये, ठीक है, तो prohibition in traffic in human beings and force labour, तो फोर्स लेबर को ये बैन करता है बिल्कुल ही, और ह्यूमन ट्रैफिकिंग को भी। और prohibition of employment of children in factories, ये 14 साल से कम के बच्चों को एम्प्लॉयमेंट के वर्जित करता है, ठीक है। तो ये बेसिक है, 23 24 ये भी फंडामेंटल राइट्स हैं। अब आते हैं DPSP, directive principle of state policy, ये पार्ट 4 में दिए गए हैं, आपको पता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल इसमें कौन सा है, 39 सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो इसके अंदर ही 39 में जो सारे दे रखे हैं ना, ज्यादातर ये आपके लेबर या industrial रिलेशन से रिलेटेड है। कैसे देख लेते हैं, तो एडिक्वेट मींस ऑफ लाइवलीहुड की तरफ सरकार को काम करना है, ठीक है। Ownership and control of material resources to subserve common good, ठीक है। तो जो भी आ, हमारे संसाधन है उनका जो आ, उनसे जो मतलब प्रॉफिट हो रहा है या उनका जो यूज हो रहा है गवर्नमेंट द्वारा, उसको कॉमन गुड की तरफ यूज करें, ठीक है। Economic system does not result in concentration of wealth and means of production, तो ठीक है, वेल्थ कंसंट्रेशन नहीं होना चाहिए हमारे इकोनॉमिक सिस्टम द्वारा, ठीक है। Equal pay for equal work, very important, ठीक है, 39 का डी है ये। और ई क्या है, health and strength of workers. तो बेसिकली ये छह प्रोविजन है जो जिसकी डीपीएसपी में दिए गए हैं आर्टिकल 39। Article 41 right to work, to education, to public assistance in certain case. तो राइट टू वर्क किसमें दे रखा है, अगर ये पूछा जाएगा तो ये है डीपीएसपी आर्टिकल 41, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है तो ये याद रखना, ठीक है। उसके बाद है article 42 for just and human work conditions and maternity relief, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो 41 ठीक है और 42 ये याद रखना है आपको। इसको मैटरनिटी से रिलेटेड अगर मैंने पूरी इसकी ट्रिक भी दे रखी है आपको, वो आप उस सीरीज में जाके देखेंगे तो डीपीएसपी याद कैसे करने हैं तो उसमें आप याद भी कर सकते हैं, पिक्चर्स के साथ मैंने आपको समझाने की कोशिश की उसमें, ठीक है। और living wage for workers article 43, तो ये तीनों ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है तीनों आर्टिकल, ये पूछ सकते हैं आपसे, ठीक है। और 43 ए क्या कहता है, participation of workers in management of industry, very important. तो हमने जो डब्ल्यूपीएम पढ़ा था ना, workers participation in management industrial relations वाले में, तो वो यहां से उठाया गया, इसको आप याद रखना 43 है। तो ये चारों ही बहुत इंपॉर्टेंट है, रादर इसका स्क्रीनशॉट अब आप ले सकते हो इसका।
अब आ जाते हैं लिस्ट पे। तो जो लिस्ट दी गई है हमारे स्केड्यूल्स में, तो उसके अंदर यूनियन लिस्ट है, स्टेट लिस्ट है, कॉन्करेंट लिस्ट है। तो कौन कौन सी जो लेबर से रिलेटेड है कौन सी लिस्ट में दिए गए ये पूछ सकते हैं आपसे एग्जामिनेशन में। तो सारे आपको याद नहीं करने हैं, मैंने हाईलाइट जो कर रखे हैं ना, जो आपके सिलेबस से डायरेक्टली रिलेटेड है, वो जरूर आप याद रख लेना। तो जैसे कि कॉन्करेंट लिस्ट में क्या दे रखा है, ट्रेड यूनियंस दे रखा है, इंडस्ट्रियल और लेबर डिस्प्यूट, तो ये हमने डिटेल में पढ़ा है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है। तो एंट्री नंबर 22 कहती है trade unions, industrial and labour disputes, ये दिया गया है कॉन्करेंट लिस्ट में। एंट्री नंबर चाहे आप मत याद करो, कौन सी लिस्ट में आप ये याद कर लेना इसमें से, ठीक है। सोशल सिक्योरिटी एंड इंश्योरेंस, तो सोशल सिक्योरिटी भी हमने डिस्कस कर लिया, तो ये दिया गया है कॉन्करेंट लिस्ट में। तो कॉन्करेंट लिस्ट में दो तो दो हो गए, आपको ऐसे याद रखना है, trade unions, industrial disputes, social security, insurance, unemployment and employment, ये है कॉन्करेंट लिस्ट के अंदर। और यूनियन लिस्ट में दिए गए हैं industrial dispute concerning union employees. तो सर जो यूनियन सरकार यानी सेंट्रल गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉयज हैं उनके रिलेटेड अगर कोई डिस्प्यूट होता है तो वो यूनियन लिस्ट के अंदर आएगा, बाकी सारे आएंगे कॉन्करेंट लिस्ट में, ठीक है। तो और सारे भी हैं, पीएफ है, वेलफेयर, तो ये सब आप मतलब इतने इंपॉर्टेंट नहीं लगे मुझे, जो इंपॉर्टेंट लगे ये हैं, बाकी आप याद कर सकते हैं तो सारे आप इसमें इंपॉर्टेंट याद कर सकते हैं। अब आते हैं हम इंडस्ट्रियल जो ये लेबर कोड्स बने हैं ना 2019-20 में, ये देख लेते हैं कि इसका मोटिव क्या था, क्यों करे गए हैं और ये क्या क्या है, ठीक है। तो हमने ऑलरेडी कुछ LABOUR LAWS कवर करे थे industrial relations की वीडियो में, जो पिछली वीडियो थी, ठीक है ना, 2 घंटे की वीडियो है, उसका भी लिंक ऊपर दे देता हूँ, फ्लैश कर रहा होगा इस समय, तो उसको जाके आप देख सकते हैं वो पूरी की पूरी वीडियो, उसमें हमने 2 घंटे में सारे के सारे कवर करे हैं, तो आप उसको जाके देख सकते हैं, ठीक है ना। तो देख लेते हैं कौन कौन से हमने ऑलरेडी कवर कर लिए थे लास्ट वीडियो में। तो ट्रेड यूनियन एक्ट पढ़ा था कि रजिस्ट्रेशन कैसे होती है यूनियन की, उसका क्या प्रोविजन है, मान्यता दी गई थी ट्रेड यूनियंस को इस एक्ट के थ्रू, ठीक है ना। तो प्री इंडिपेंडेंस वाला हमने पूरा डिटेल में देखा है। इंडस्ट्रियल एम्प्लॉयमेंट स्टैंडिंग ऑर्डर 1946, तो ये भी हमने देखा था लास्ट वीडियो में। और लास्टली इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट या ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट, ये हमने देखा था 1947 वाला। ये बहुत ही ज्यादा डिटेल मैंने आपको समझाया था कि स्टेट मशीनरी कैसी होती है डिस्प्यूट की, कैसे रिजॉल्व करते हैं, किस किस तरीके से कर सकते हैं, ऑल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मैकेनिज्म कौन कौन से होते हैं, तो ये सारे हम डिस्कस कर चुके हैं, तो उस वीडियो में आप जाके डिटेल में देख लेना। तो तीन तो ऑलरेडी हमने कवर कर लिए थे, ठीक है। कोड जो इंपॉर्टेंट है वो देख लेते हैं, जो इंट्रोडक्शन एक बार देख के फिर देख लेते हैं कि क्यों करे गए हैं पहले एक और। तो government of India subsume major labour laws in 4 labour codes. तो 4 मेजर लेबर कोड्स बनाए गए। कोड में एक कोड के अंदर काफी सारे लॉज को सबस्यूम कर दिए गए, मतलब सारे इकट्ठे कर दिए गए। अब क्या होता था कि हर लॉ में अलग अलग प्रोविजन हो जाती थी, अलग अलग डेफिनेशन हो जाती थी। वर्कर की डेफिनेशन किसी में कुछ और है, किसी फैक्ट्री की डेफिनेशन किसी एक्ट में कुछ और है और दूसरे एक्ट में कुछ और है। तो ये सारी चीजों को हटाने के लिए और सबके अंदर सिमिलैरिटीज लाने के लिए और कंप्लायंस जो है एम्प्लॉयर की तरफ से बहुत आसान करने के लिए कि अलग अलग हर लॉ के अंदर अलग रजिस्टर बनाने को कहा गया था। तो अलग अलग रजिस्टर ना बना के एक ही रजिस्टर बना सकें, ठीक है। फाइल रिपोर्ट करनी हो तो उसको आपको रिपोर्टिंग अथॉरिटी को कैसे करेंगे गवर्नमेंट को, तो अलग अलग ना करने के हर लॉ के अंदर एक ही साथ आप सारी कंप्लायंस कर सकें, तो इसलिए ये सारे जो लॉज हैं इनको इकट्ठा करा गया और ऑब्सोलीट लॉज को हटा दिया गया और कुछ अमेंडमेंट्स भी करे गए हैं, चेंजेस करे गए हैं considering the new modern day situation of the industry. ठीक है, तो पहला क्वेश्चन क्या बनता है कि कितने LABOUR LAWS को सबस्यूम किया गया है इन चार लेबर कोड्स में, तो 29 LABOUR LAWS को किया गया था, वेरी इंपॉर्टेंट। और चार कौन कौन से हैं? कोड ऑन वेजेस 2019 में, ये जब क्या हुआ था जब कमेटी ने रिकमेंड किया था ना, तो ये कोड्स को, इनमें से जो पहला है ना कोड ऑन वेजेस, ये तो 2019 में ही पास होकर इसको इंप्लीमेंट कर दिया गया था। जो बाकी के तीन थे ना, इनको एक स्टैंडिंग कमेटी को रिकमेंड किया गया था और उसकी रिपोर्ट आई थी 2020 में। तो 2020 में इन तीनों को फिर डिस्कस किया गया लोकसभा और राज्यसभा में, फिर ये 2020 में पास हुए हैं। तो ये डिफरेंस है नीचे के तीनों में और फर्स्ट वाले में। फर्स्ट वाला डायरेक्टली इंप्लीमेंट कर दिया था, बाकी के तीनों स्टैंडिंग कमेटी को रेफर करके लोकसभा और राज्यसभा में पास करा के प्रेसिडेंट ने साइन किए थे। ठीक है, तो 2020 से इंप्लीमेंट हुए थे। ठीक है, तो जैसे कि मैंने कहा ये किस लिए करा गया, to consolidation of relevant provision at one place, प्रासंगिक प्रावधानों को एक स्थान पर समेकित करने के मदद करने का ये, ठीक है ना, तो इसलिए ये करा गया था। और removing the multiplicity of definitions and authority, जैसे मैंने कहा अलग अलग डेफिनेशन होती थी हर चीज की, तो अथॉरिटीज अलग अलग थी जिनको रिपोर्ट करना होता था, उनको इकट्ठा करके एक जगह करने के लिए, कंप्लायंस आसान बनाने के लिए ये किया गया। तो हम पहले देख लेते हैं, हम एक एक कोड देखेंगे, ठीक है, उसके बाद मैं आपको एक रिवीजन कराऊंगा उसमें, ठीक है, और उसके बाद हम फिर अगले पे जाएंगे। ठीक है, तो जब आपको लगे कि आपका ज्यादा हो गया, वीडियो को पॉज कर देना है वहीं पे, बाद में आके दोबारा वहीं से कंटिन्यू करना, ठीक है, एक साथ मत करना, मैं आपको यही रिकमेंड कर रहा हूँ बार बार, ठीक है। लेते हैं कोड ऑन वेजेस 2019। कोड ऑन वेजेस था to regulate wages and bonus payments in all the employment, ठीक है। तो ये किस लिए बनाया गया है, किस किसमें कौन कौन से प्रावधान है, वेजेस मजदूरी या वेतन और बोनस भुगतान से रिलेटेड जितने भी हैं सारी एस्टेब्लिशमेंट में, उससे रिलेटेड जितने भी लॉस थे उन सबको एक जगह इकट्ठा कर दिया है। तो ये है कोड ऑन वेजेस, ये बेसिक की है, ठीक है। और इसके अंदर 9 चैप्टर हैं और 67 सेक्शन है। तो मल्टीपल चॉइस में ये पूछ सकते हैं कि इसके अंदर कितने चैप्टर्स हैं और सेक्शंस हैं। तो 9 चैप्टर हैं इसके अंदर और 67 सेक्शन है, ठीक है। तो इसमें ही 9 है, बहुत आसान तरीका है, बाकी सब में 14-14 चैप्टर है, तो याद करना आसान हो जाएगा, ठीक है। चैप्टर तो आसानी से याद हो जाएंगे। इसमें 9 है, 2019 में 9, बाकी सब में 14-14, ठीक। कौन कौन से 4 एक्ट इसमें सबस्यूम किए गए हैं, ठीक है। तो 4 इसमें इसलिए पूछ सकते हो क्योंकि 4 ही एक्ट हैं इसमें, बाकी सब में ज्यादा हैं, 11-12 भी हैं किसी में, तो उनमें थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा याद करना, तो उसमें मत करना, इसमें याद कर लो क्योंकि ये 4 ही हैं सिर्फ। अब 4 किससे रिलेटेड है, तो हमने जैसे देखा वेज और बोनस है ना, तो इन्हीं से रिलेटेड जो एक्ट है उनको इसमें इकट्ठा किया गया। तो पहला है इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट 1976, ठीक है। तो जो रेम्यूनरेशन मिलती है आपको वो उसके अंदर डिस्क्रिमिनेशन ना हो जेंडर के बेस पे, कास्ट के बेस पे, रिलीजन के बेस पे, तो उसके लिए एक्ट है इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट, इसमें जोड़ा गया है। फिर मिनिमम वेजेस एक्ट की मिनिमम वेजेस क्या होंगी, बहुत इंपॉर्टेंट है ये।
ठीक है, पेमेंट ऑफ बोनस एक्ट और लास्टली पेमेंट ऑफ वेजेस। तो देखेंगे आप पेमेंट जो है इसके अंदर जो कोड के अंदर है ये चार एक्ट चारों के चारों वेजेस और बोनस से रिलेटेड हैं जो कि इसमें इकट्ठे कर दिए गए हैं। ठीक है, ठीक है, तो वेजेस की डेफिनेशन इसमें क्या दी गई है, all remuneration paid it include basic pay, DA and retaining allowance. तो रेन्यूमरेशन में जो वेजेस के अंदर ना, इसके अंदर सिर्फ तीन चीजें आएंगी, basic plus DA plus retaining allowance. तो ये वेजेस के अंदर पूछ सकते हैं कि कौन कौन सी चीजें आती हैं, तो ये ही तीन चीजें आएंगी इसके अंदर। ठीक है, जो बाकी हैं वो इसमें नहीं काउंट होती है, वेजेस में काउंट नहीं होती है। बोनस नहीं होता है, पीएफ नहीं होता है, कन्वेयंस, ओवर टाइम, ग्रेचुटी, ये सब वेजेस में नहीं माने जाते। तो ऑप्शन में आपको इनमें से कोई एक दे देंगे और कह देंगे कौन सा नहीं है इसमें वेजेस में। ठीक है ना, तो आपको बस इतना ही याद रखना है कि सिर्फ तीन चीजें हैं जो कि वेजेस में काउंट होती है, बेसिक पे आपकी, डीए, डियरनेस अलाउंस और रिटेनिंग अलाउंस। ठीक, की चेंजेस क्या क्या हुए हैं उनका ओवरव्यू देख लेते हैं हम। ठीक है, तो removes the duplication multiplicity of authorities and definition, ये ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं। ठीक है, role of inspector changes to that of facilitator. तो पहली बात तो पहले जो इंस्पेक्टर होता था ना, उसको जो एक्ट्स में इंस्पेक्टर ही लिखा जाता था कि वो इंस्पेक्शन के लिए आया भाई आपकी फैक्ट्री के लिए, वो इंस्पेक्टर है। ठीक है ना, इसके अंदर जो कोड्स हम पढ़ेंगे आगे भी, इंस्पेक्टर का नाम चेंज करके कर दिया गया है inspector cum facilitator. Very important, ये पूछ सकते हैं कि क्या कर दिया गया इंस्पेक्टर का नाम चेंज करके इंस्पेक्टर कम फैसिलिटेटर। ये तीनों जो चारों कोड्स हैं रादर, चारों में ये चेंज लाया गया है। आपको इंस्पेक्टर के साथ इंस्पेक्टर कम फैसिलिटेटर कर दिया। फैसिलिटेटर मतलब आपकी हेल्प भी करेगा इंप्लीमेंटेशन ऑफ लॉस के अंदर, या आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आपको हेल्प करेगा उसके अंदर। ठीक है, उसका इंस्पेक्शन करना ही काम नहीं है। तो ये इंपॉर्टेंट चेंज है। और वेब बेस्ड कंप्लायंस, तो आपको रजिस्टर मेंटेन करने तो है ही आपको, लेकिन जो वेब बेस्ड कंप्लायंस है आप ऑनलाइन इसके अंदर कंप्लायंस कर सकते हैं सारे कोड्स के अंदर। ठीक है, फिर यूनिवर्सल प्रोविजन ऑफ वेजेस है। ठीक है, ease of compliance, timely payment of wages. तो ये सिंपल है, ये हम ज्यादा डिटेल में नहीं पढ़े। ठीक है, अब देख लेते हैं कि क्या इसमें और इंपॉर्टेंट चेंजेस हैं। बहुत इंपॉर्टेंट चेंज है कि ये सारे एम्प्लॉइज को कम इसमें इंक्लूड करता है। ठीक है, including agriculture, construction workers, casual workers, workers in tiny and micro micro enterprises. ये पहले इंक्लूडेड नहीं थे इसके अंदर, जो वर्कर की डेफिनेशन थी उसके अंदर। तो इसके अंदर इन्होंने सबके सबको इसमें इंक्लूड कर लिया गया है। इन सब के लिए मिनिमम वेज और फ्लोर वेज, इनके प्रावधान जो है वो इन सब के लिए लागू रहेंगे। ठीक है।
एक नई डेफिनेशन इसमें दी गई है स्टैट्यूटरी वेज फ्लोर, ठीक है। तो ये है कि जो मिनिमम वेज है ना आपकी, वो minimum standard of living of worker के हिसाब से निर्धारित की जाएगी। तो इसको कहा गया है स्टैट्यूटरी वेज फ्लोर, मतलब सरकार आपको बता देगी कि मिनिमम वेज कितनी होगी जो कि आपकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग के हिसाब से पर डे होनी चाहिए। वो मैं आपको बताऊंगा भी कितनी है एज ऑन डेट, तो वो आपको उसका नाम दे दिया गया है स्टैट्यूटरी वेज फ्लोर, ठीक है। तो इसके बारे में थोड़ा और देख लेते हैं। जैसे मैंने कहा it is to be fixed by centre in consultation with the state government and central advisory board on wages. तो तीनों मिलके डिसाइड करेंगे, बट जो मेन एंड में फाइनल डिसीजन होगा वो सेंट्रल गवर्नमेंट का होगा। इट्स एक सौ अठहत्तर रुपए per day at national level. तो जब ये कोड बना था ना 2019 में, तब इन्होंने ये जो स्टैट्यूटरी वेज फ्लोर था इसको रखा था एक सौ छिहत्तर रुपए पर डे, इससे कम आपको नहीं देनी है। अब जो है 2023 में अप्रैल ये हो गया है 178 रुपीज पर डे। तो क्वेश्चन ये आ सकता है कि स्टार्टिंग में कितना था और अब कितना है। तो ये आपको दो फिगर्स याद करनी है स्टैट्यूटरी वेज फ्लोर, ठीक। क्या स्टेट जो है ना वो अपने अपने जो क्षेत्र में ये जो स्टैट्यूटरी वेज फ्लोर है इसको कुछ भी रख सकती है इस, लेकिन मिनिमम उसको स्टैट्यूटरी वेज फ्लोर जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने सेट किया ना वो मिनिमम लेवल रहेगा, उसके ऊपर वो कुछ भी रख सकती है, उससे ज्यादा कुछ भी रखती है, वो स्टेट पे डिपेंड करते हैं, उनके हिसाब से वहां पे स्टैंडर्ड लिविंग क्या है तो उस पर डिपेंड करेगा। और जो ये है स्टैट्यूटरी वेज फ्लोर, इसका जो रिवीजन है वो हर पांच साल में होगा। रिवीजन मतलब इसको दोबारा पूरे हिसाब से कि उस समय के हिसाब से कितनी होनी चाहिए ये तब होगा, लेकिन हर छह महीने बाद इसके अंदर इन्फ्लेशन को अकाउंट करने के लिए जो है ना चेंजेस लाए जा सकते हैं। तो रिवीजन क्या है? रिवीजन मतलब इस पूरे जो वेज है ये इसमें टोटल में चेंज कितना आएगा, ये other factors except for inflation कितना हर बारी चेंज होगा, तो ये हर पांच साल बाद हो सकता है रिवीजन। और लेकिन इसको इन्फ्लेशन के लिए अगर आपको एडजस्ट करना है तो हर छह महीने में फर्स्ट अप्रैल और फर्स्ट अक्टूबर को आप कर सकते हैं, सरकार इसमें इसको मॉडिफाई कर सकती, ठीक। और देख लेते हैं, ठीक है। तो in kind wages restricted to 15% of the total wages, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपने क्या होता है कि जैसे एम्प्लॉयर ने आपसे कुछ काम करा है, ये एग्रीकल्चर के अंदर ज्यादा होता है या फिर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग में होता है, तो उसके अंदर क्या है, पैसे ना देके ना वो उसकी जगह इन काइंड यानी आपको कुछ राशन दे देगा या कोई चीज दे देगा। तो इस प्रावधान रखा गया कि मैक्सिमम अगर इन काइंड जो चीजें हैं वो सिर्फ पंद्रह परसेंट ऑफ टोटल वेज हो सकती है।
अगर आपकी पर डे वेज दो सौ रुपए है, ठीक है, तो मैक्सिमम आप इसका फिफ्टीन परसेंट यानी कि तीस रुपए इन काइंड दे सकते हो, बाकी एक सौ सत्तर रुपए आपको कैश में देने ही पड़ेंगे, ठीक है ना। तो ये है इसके अंदर सबसे बड़ा चेंज कि जो इन काइंड वेजेस हैं वो पंद्रह परसेंट से ज्यादा नहीं हो सकती हैं टोटल वेजेस के। Over time compensation to be double that of the normal wage, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो ओवर टाइम है वो दो गुना होगा, यानी अगर आप ओवर टाइम करा रहे हैं वर्कर से तो वो आपकी नॉर्मल वेज से दो गुना रेट उसको देना पड़ेगा, ठीक है। और दूसरी चीज, रिटर्न कंसेंट is mandatory, आपको वर्कर से जबरदस्ती नहीं करा सकते ओवर टाइम, आपको वर्कर से रिटर्न में कंसेंट लेना पड़ेगा कि वो राजी है ओवर टाइम करने के लिए, ठीक है ना। तो ये इंपॉर्टेंट चेंज है इस बारी इस कोड के अंदर। अब wages shall be paid within fix time, अब वेजेस जो है वो फिक्स टाइम इसके अंदर दे रखा है, कब कब जो एम्प्लॉयर है उसको पे करनी ही करनी है, ठीक है। तो क्या क्या है वो देख लेते हैं। तो अगर डेली रेट पे अगर दे रहा है, अगर डेली आपको एम्प्लॉयर कह रहा है कि मैं डेली आपको दूंगा वेज आपकी, तो हर शिफ्ट के एंड में आपको देनी पड़ेगी वेज। वीकली कह रहा है on the last working day, ठीक है, जैसे अगर वर्किंग डे लास्ट सपोज करो वीक का सैटरडे है तो सैटरडे को आपको देनी पड़ेगी, फ्राइडे है तो फ्राइडे को देनी पड़ेगी। फोर्टनाइटली यानी अगर पंद्रह दिन के हिसाब से वो दे रहा है, ठीक है, तो before the end of second day after end of fortnight, तो अगर पंद्रह दिन जैसे एक से पंद्रह महीने, एक से पंद्रह तारीख तक वो कह रहा है कि फोर्टनाइटली दूंगा, तो सत्रहवें दिन तक आपको एंड से पहले उसको ये देनी है, क्योंकि two days after the end of the fortnight. Monthly है तो before the end of seventh day of the next month, ठीक है ना। तो अगर जैसे महीने के हिसाब से दे रहा है तो जैसे अगर एक मई का सपोज करो अगर वेतन देना है आपको, तो वो सात जून तक उसको देना पड़ेगा, before the seventh day of the next, ठीक है। तो ये थोड़ा आप देख लेना, पूछ सकते हैं। Every employer to issue wage slips to employee, तो वेतन पर्ची या वेज स्लिप देना मैंडेटरी कर दिया गया है इसके अंदर। Promote digitalisation of wage payment, तो वेजेस को इसमें कहा गया कि प्रमोट किया गया है कि अगर आप इसको ऑनलाइन देंगे या डिजिटल माध्यम से देंगे, इसको प्रमोट किया गया है इसके अंदर। In case of removal, resignation, retrenchment, wages to be paid within two working days. अगर आपको एम्प्लॉयर हटाता है या आप रिजाइन करते हैं तो दो दिन के अंदर वर्कर को उसको सारे के सारी जो है वेजेस उसको दे देंगे। तो ये इंपॉर्टेंट प्रोविजन है कि दो दिन में उसको सारा भुगतान करना होगा, दो कार्य दिवस, टू वर्किंग डेज आता, ठीक है। Burden of proof on the employer, very important, ठीक है। अगर कल को कुछ गड़बड़ हो जाती है, एम्प्लॉय एम्प्लॉयर जो है और एम्प्लॉय कहता है कि सब मेरे को भाई पैसे नहीं दिए उन्होंने, वेजेस दी नहीं उन्होंने, अब उसका प्रूफ करने का जो है वो उसका बर्डन जो प्रूफ का है वो एम्प्लॉयर का है कि आपको प्रूफ करना है कि आपने इसको दी है, एम्प्लॉय को नहीं प्रूफ, ठीक है ना। जैसे एक्यूज्ड को होता है कि एक्यूज्ड को जो माना जाता है कि जब तक उसको प्रूव नहीं हो जाता तब तक उसको वो गिल्टी नहीं है, प्रूव्ड अंटिल गिल्टी है ना, ऐसा कुछ होता है। तो वैसे ही जो बर्डन ऑफ प्रूफ है ना इसके अंदर वो एम्प्लॉयर के ऊपर है, ठीक है।
Limitation period for filing claim before authority increase to 3 years. तो मतलब अगर कोई आपको, आपने जो कुछ सपोज करो घटना हुई है, आपको पेमेंट नहीं मिली है, बोनस नहीं दिया, तो 3 साल के अंदर वो पुरानी ब-, 3 साल के अंदर आपको उसको अथॉरिटी के ऊपर फाइल करना पड़ेगा। अगर 3 साल से पुरानी हो जाएगी तो वो चीज नहीं मिलेगी, ठीक है ना। सपोज करो कि 2019 का कोई मामला है, आपको नहीं मिली पेमेंट, आप 2023 में उसको फाइल नहीं कर पाएंगे क्योंकि 4 साल हो जाएंगे। 3 साल के अंदर अंदर अगर आप फाइल करेंगे तो आपकी सुनवाई हो सकती है, आपको पैसा मिल सकता है, ठीक है। तो टाइम पीरियड इसके अंदर इंपॉर्टेंट है 3। परमिसिबल डिडक्शन, अब सैलरी में से, वेज में से क्या क्या डिडक्शन अलाउड है, क्या क्या आपका एम्प्लॉय काट के दे सकता है आपको, ठीक है। तो क्या क्या है, कोई फाइन आपका है, जुर्माना काट सकता है, एब्सेंस फ्रॉम ड्यूटी अगर आप छुट्टी पे हैं और मतलब आपने वो आपकी ऑथराइज लीव नहीं है तो उसका पैसा काट सकते हैं। अगर आपको कोई अकोमोडेशन दे रहा है एम्प्लॉय रहने के लिए तो उसका पैसा काट सकता है। अगर आपने कोई लोन ले रखा है अपने ऑफिस से या कोई एडवांसेस दे रखे हैं, गवर्नमेंट का टैक्सेस जो हैं, वो सारी चीजें वो काट सकता है आपकी सैलरी में। लेकिन इसमें बहुत इंपॉर्टेंट प्रोविजन है कि मैक्सिमम डिडक्शन जो है 50% से ज्यादा नहीं हो सकती, ठीक है ना। तो अगर 200 रुपए हैं आपके दिन के तो मैक्सिमम 100 रुपए ही वो काट सकता है, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे ये सब मिला के 100 से ज्यादा भी हो जाए ना तो भी वो नहीं काट पाएगा 100 से ज्यादा एक महीने के अंदर। और अगर हाँ, इसमें एक प्रोविजन और था, वो मैंने लिखा नहीं है, कि अगर 100 से ज्यादा वो काट लेता है, सपोज करो 120 काट लेता है तो 60% हो गए, तो जो 20 रुपए फालतू काटे ना तो एम्प्लॉयर जो एम्प्लॉय है ना वो इसको वापस ले सकता है एम्प्लॉयर से, ठीक है, चाहे वो फाइन से या कुछ भी दे, लेकिन 100 रुपए तो मिनिमम देने ही पड़ेंगे। Code promotes gender equality in matter of employment, तो ये इंपॉर्टेंट एक प्रोविजन है, जेंडर इक्वालिटी को प्रमोट करता है, तभी शायद वर्कमैन को इसमें वर्कर कर दिया गया चेंज, ठीक है ना। Benefits businesses by reduced compliance and transaction cost, तो ये मैंने आपने बता ही दिया कि कंप्लायंस आसान हो गई है, फाइल करना आसान हो गया, तो ट्रांजैक्शन कॉस्ट भी कम हो जाएगी। थोड़ा सा और देख लेते हैं। Employer must maintain a register of person employed, muster rolls and wages, क्या क्या उसने पे किए हैं, तो इन सब के बारे में एम्प्लॉयर को उसके अंदर इन सब के लिए एक रजिस्टर मेंटेन करना पड़ेगा। Also must put a notice on notice board, एक नोटिस बोर्ड पे नोटिस लगाना पड़ेगा उसको किस चीज का, ठीक है। एब्स्ट्रैक्ट ऑफ कोड, इस कोड का एक छोटा सा एब्स्ट्रैक्ट समरी कह सकते हैं उसे। वेज पीरियड क्या है कि मंथली देगा आपको, वो वीकली देगा, फोर्टनाइटली देगा। Date and time of payment की कब आपको वेजेस मिलेंगी, और name and address of the income inspector cum facilitator, ये सारी चीजें उस पर एक नोटिस बोर्ड पे लगा के रखनी होंगी हर समय।
जुरिस्डिक्शन देख लेते हैं, जुरिस्डिक्शन, ठीक है। No court can take a cognizance of an offence punishable under the code except on complaint, on a complaint rather made by the appropriate government employee, registered trade union, inspector का। तो ये चार पांच जो चीज लोग हैं, यही लोग अगर कंप्लेंट करेंगे तभी इस किसी भी ऑफेंस का कॉग्निजेंस लिया जा सकता है, वरना कोर्ट इसको सुमोटो नहीं टेकअप कर पाएगी, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, वेरी इंपॉर्टेंट कि कौन इसके ऑफेंसेस के बारे में सुनवाई कर सकता है। तो no court inferior to that of metropolitan magistrate और judicial magistrate of first class shall try the offences under this court. इस कोर्ट के अंतर्गत जो है मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट या न्यायिक मैजिस्ट्रेट प्रथम श्रेणी का जो है उससे कम कोई भी अदालत इसके अंदर जो केसेस है उसको सुनवाई नहीं कर पाएगी। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये metropolitan magistrate and judicial magistrate, ये पूछा जा सकता है। अब ऑफेंसेस क्या है कि सपोज करो अगर सिर्फ फाइन ही हो रहा है, कोई सजा नहीं हो रही है इसके अंदर, तो सिर्फ फाइन जो है, अगर फाइन ही करना है तो मिनिमम अथॉरिटी गवर्नमेंट की कौन फाइन कर सकती है, अंडर सेक्रेटरी लेवल। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको याद रखना है। एक तो मजिस्ट्रेट्स कौन कौन से कर सकते हैं और फाइन कौन का मार सकता है, अंडर सेक्रेटरी लेवल का मिनिमम ऑफिसर होना चाहिए, वही फाइन कर सकता है। तो उसमें फाइन क्या है ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फाइन मेरे ख्याल से नहीं पूछेंगे यार, अगर पूछ लें तो भाई मुश्किल बनाने के लिए पूछ भी सकते हैं, पर जनरली नहीं पूछना चाहिए। फर्स्ट ऑफेंस, अगर पहली गलती आप कर रहे हैं, पहली मिस्टेक आप कर रहे हैं of less payment than amount due, तो जितना आपने पेमेंट करना था एम्प्लॉय को उससे आपने कम पेमेंट कर दी, तो पहली बारी करेंगे ऐसा तो पचास हजार रुपए का फाइन होगा। अगर दोबारा कर देंगे पांच साल के अंदर अंदर पहले ऑफेंस के, तो तीन साल की, तीन महीने की, तीन महीने तक की जेल हो सकती है और फाइन भी हो सकता है एक लाख का, और दोनों भी हो सकते हैं, ठीक है। और अगर इसके अलावा कोई और ऑफेंस है, पेमेंट के अलावा कोई है, तो उसके लिए बीस हजार रुपए, ठीक है। और अगर रिपीट करेंगे तो एक महीने की सजा और चालीस हजार रुपए। और बहुत, ये मेरे ख्याल से नहीं पूछेंगे यार, इसलिए मैंने हाईलाइट भी नहीं किया है। अगर रिकॉर्ड आप प्रॉपर मेंटेन नहीं कर रहे हैं तो दस हजार रुपए तक के रिकॉर्ड, ठीक, दस हजार रुपए तक का फाइन हो सकता है। बोनस पे आ लेते हैं, ठीक है। तो बोनस वाले एक्ट भी इसमें दिए ना, तो बोनस का देख लेते हैं। तो every employee whose wages do not exceed a minimum amount and has put 30 days in account year is entitled to bonus. तो कौन सी एम्प्लॉय एम्प्लॉय को आप बोनस देना होगा, ठीक है, जिसने मिनिमम एक अकाउंटिंग ईयर में तीस दिन काम किया है तो उसको आपको देना ही पड़ेगा मैंडेटरी। और मिनिमम बोनस कितना होगा, higher of 8.33% of wages, और इनमें से जो भी ज्यादा होगा, तो 8.33% ऑफ द वेजेस और सौ रुपए, जो भी ज्यादा होगा वो आपको। तो इसमें आप 8.33 याद रख लेना, इंपॉर्टेंट होगा कि बोनस कितने प्रतिशत होता है वेज का एज पर दिस कोड, तो 8.33% of the total wages. Maximum bonus कितना हो सकता है, बीस परसेंट, तो मिनिमम तो 8.33 देना पड़ेगा और मैक्सिमम 20, तो eight, eight point three three percent to twenty percent इसके बीच में होगा बोनस।
Also employ will distribute a portion of gross profit, जो प्रॉफिट है उसमें भी शेयर देना पड़ेगा एम्प्लॉय को, ये इस कोड के अंदर दिया गया। तो ये बेसिक कोड था हमारा, ठीक है ना, कोड ऑन वेजेस 2019। तो एक बार रिवीजन कर लेते हैं जिससे कि आपको सारी चीजें रिवाइज हो जाएं और ओवरलैप ना हो, ठीक है। अगर थक जाओगे इस रिवीजन के बाद एक ब्रेक ले लेना, पहले रिवीजन कर लेना उसके बाद ब्रेक लेना, ठीक है। तो पहली चीज देख लेते हैं हमने क्या क्या चीजें इसके अंदर देखी हैं, ठीक है। तो कोड ऑन वेजेस 2019, इसके अंदर क्या क्या चीजें हमने देखी हैं, ठीक है। तो पहली चीज इसमें कितने चैप्टर हैं, 9 चैप्टर हैं एंड जी 67 सेक्शन है। तो हमने क्या बात करी कि इसी के अंदर 9 चैप्टर हैं, अगर बाकी तीनों कोड की बारी आएगी तो उसमें 14 चैप्टर है, वो हम आगे देखेंगे। तो चैप्टर याद कर लेना आसान होगा, ठीक है। इसमें 4 एक्ट जो है उनको सबस्यूम किया गया है। पहला है इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट, ठीक है, उसके बाद मिनिमम वेजेस एक्ट, उसके बाद बोनस एक्ट और lastly payment of wages act. तो ये सारे एक्ट हम इसमें इकट्ठे कर दिए गए हैं चारों के चारों, ठीक। फिर हमने देखा इसके अंदर क्या नया कंसेप्ट लाया गया था, फ्लोर वेज, ठीक है, कि फ्लोर वेजेस होंगी और ये सारे एम्प्लॉयज को दी जाएगी, ठीक है, फ्लोर एंड मिनिमम वेज जो है। और एक नया कंसेप्ट क्या था, स्टैट्यूटरी वेज फ्लोर का, ये सेंट्रल गवर्नमेंट जो डिसाइड करेगी, ठीक है ना। और अभी कितना है ये 178 रुपीज पर डे, और जब इनिशिएट हुआ था तो 176 रुपीज पर डे था 2019 के अंदर, ठीक है। और इसको हर 5 साल में रिवाइज कर सकते हैं और हर 6 महीने में इन्फ्लेशन के लिए चेक कर सकते हैं, अक्टूबर और अप्रैल में, ठीक। तो ये बात थी इसकी। उसके बाद और क्या देखा हमने, पेमेंट इन काइंड कितनी हो सकती है सैलरी की, 15% ऑफ टोटल वेजेस, ये इंपॉर्टेंट है। ओवर टाइम, ओवर टाइम कितना अगर कर रहा है कोई तो कितना देना पड़ेगा, 2 टाइम्स द नॉर्मल वेज, और रिटर्न कंसेंट होना चाहिए उनके पास, एम्प्लॉयर के पास।
ठीक, और क्या मैंडेटरी करा है इन्होंने, वेज स्लिप्स को मैंडेटरी कर दिया है, और पेमेंट को क्या कहा है, डिजिटल पेमेंट करो भाई। फिर हमने बात करी थी डिडक्शन की कि, कि क्या क्या चीजें काट सकता है वो एम्प्लॉयर, फाइन ये सब चीजें, है ना। तो इसमें क्या कहा हमने, इंपॉर्टेंट प्रोविजन पढ़ा था कि 50% से ज्यादा टोटल वेज का नहीं काट सकता, तो मैक्सिमम सौ, फिफ्टी परसेंट ही डिडक्शन अलाउड है इसके अंदर। इंस्पेक्टर को क्या कर दिया गया है, इंस्पेक्टर कम फैसिलिटेटर, ये इंपॉर्टेंट है। और एक रजिस्टर भी मेंटेन करना होगा, ठीक है ना। रजिस्टर में क्या होगा, कौन कौन से एम्प्लॉयज हैं, पेरोल, मस्टर रोल, ठीक है ना, ये सब, ठीक है। और क्या देखा था हमने कि जुरिस्डिक्शन कौन कौन कर सकता है इसको, इनके जो ऑफेंसेस अगर इस कोड के अंडर हो रहे हैं तो कौन कौन जज में कोर्ट में हो सकता है। तो इसमें क्या था, मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट और judicial magistrate of first class. थोड़ी राइटिंग मेरी ऐसी है, उसके लिए इसमें थोड़ा मुश्किल ही होती है, तो उसके लिए माफी पहले से ही समझने के लिए यार, बाकी तो पीपीटी में है ही ना, अगर डिटेल में अगर कुछ समझ नहीं आ रहा तो ठीक है। फाइन, अगर फाइन ही करना है, ये तो कोर्ट में अगर जाना है तो, और अगर फाइन ही करना है तो अंडर सेक्रेटरी लेवल चाहिए मिनिमम गवर्नमेंट में, ठीक है ना। और मिनिमम अगर पेमेंट का फाइन कितना है, पाँच पचास हजार रुपये पहली बारी में, ठीक है ना, और दूसरी बारी भी हो जाएगा तो तीन महीने की सजा हो सकती है, या एक लाख का फाइन हो सकता है, या दोनों हो सकता है। लास्टली बोनस का क्या देखा था हमने, बोनस पे करना पड़ेगा मिनिमम, ठीक है ना, हर एम्प्लॉय को कितना, 8.33% और 100 which ever is higher, ठीक है ना, ये बोनस से रिलेटेड था हमारा। तो ये बेसिकली था code on wages 2019। I hope ये क्लियर होगा। अगर अब आपको अभी भी कंफ्यूजन है, आगे नहीं बढ़ना है, तो वीडियो को पॉज कर लो, 15-20 मिनट का ब्रेक ले लो, फिर आगे चलते हैं, ठीक है ना। अगर आप ठीक हो, अगर आप अभी आगे कोड और पढ़ सकते हो, फिर ब्रेक लेना चाहते हो तो अगला आप देख सकते हो। तो अगला शुरू कर देते हैं हम, industrial relations code, industrial relations code 2020, ठीक है। तो इसके बारे में जान लेते हैं। तो ये सेकंड कोड है हमारा जो कोड्स गवर्नमेंट ने बनाए हैं उनमें से। तो इसमें देख लेते हैं क्या, जैसे कि मैंने कहा वो वेजेस 2019 वाला वो डायरेक्टली होगा था, ये जो थे स्टैंडिंग, ये कमेटी को रेफर किए गए थे, उन्होंने अपनी रिपोर्ट दी 2020 में, सितंबर 2020 में लोक, लोकसभा और राज्यसभा से पास हुए, और ये पास गजेट में कब पब्लिश हुए, 29 सितंबर 2020 से ये लागू हो गए।
तो वो मैंने जैसे आपका चौदह चैप्टर, उस बाकी सब में चौदह है, इसमें सिर्फ नौ किसमें, कोड ऑन वेजेस में दो हज़ार उन्नीस का है, तो नौ वहां से याद रख लो, आखिरी में नौ है ना, उन्नीस नौ, तो वैसे नौ चैप्टर है उसमें, बाकी सब में चौदह है और इसमें तीन स्केड्यूल्स दिए गए हैं। इंडस्ट्री डेफिनेशन टू इंक्लूड, अब जो इंडस्ट्रियल रिलेशन में इंडस्ट्री की डेफिनेशन है ना, तो उसके अंदर चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन को इंक्लूड नहीं करा गया, ठीक है, वो इसके परव्यू से बाहर है कोड के या लॉ के, ठीक है ना। Sovereign function, domestic services and any other industry notified by the central government किसी इंडस्ट्री को अगर नोटिफाई करती है तो वो इस कोड के उससे बाहर रहेंगे, चैरिटेबल इसमें बाहर रहेंगे ही रहेंगे। की चेंजेस देख लेते हैं, ठीक है। तो वर्कर की जो डेफिनेशन है ना, पहले वर्कर की डेफिनेशन थी कि जो सुपरवाइजरी रोल में है ना उनकी रखी गई थी, अगर सुपरवाइजर अगर आपकी उसकी सैलरी दस हजार से ज्यादा है ना तो वो वर्कर की डेफिनेशन में नहीं आएगा, लेकिन अब नए कोड में इसको कर दिया गया है अठारह हजार रुपए पर मंथ, ठीक है। तो ये एक इसमें चेंजेस है, अठारह हजार रुपए पर मंथ कर दिया गया है। Increase threshold for standing order from hundred to three hundred workers. तो स्टैंडिंग ऑर्डर्स जो इंडस्ट्रियल स्टैंडिंग ऑर्डर्स हैं नाइनटीन फोर्टी सिक्स में, उसके अंदर जो थ्रेशोल्ड दिया गया था कि सौ वर्कर मिनिमम होने चाहिए तभी वो अप्लाई होंगे उस एक्ट की, इसके अंदर उसको चेंज कर दिया गया है तीन सौ वर्कर। तो ये इंपॉर्टेंट इसमें चेंज है, थ्रेशोल्ड चेंज कर दिया गया। अच्छा, अगला स्ट्राइक। तो स्ट्राइक हमने बहुत डिटेल में पढ़ा था, टाइप्स देखी थी, ठीक है ना, थ्योरी वगैरह सब कुछ देखा था स्ट्राइक के बारे में पिछले वीडियो में, इंडस्ट्रियल रिलेशन। तो स्ट्राइक की जो डेफिनेशन है ना, तो उसके अंदर इसमें उन्होंने ऐड कर दिया एक। तो पहले क्या होता था, जो मास बंक जैसा बोलते हो कॉलेज में बोलते हैं ना मास बंक, तो वैसे ही मास लीव होती है अगर, तो मास लीव में अगर फिफ्टी परसेंट से ज्यादा इकट्ठे वर्कर छुट्टी ले लें, लीव ले लें, ठीक है ना, तो क्या होता है जनरली वर्कर ऐसा कर सकते हैं ना मिलके कि भाई हम पचास हम आएंगे नहीं कल, तो हमारी छुट्टी भी नहीं लगेगी, स्ट्राइक हो जाएगी, पर काम तो रुक जाएगा, फिफ्टी परसेंट ज्यादा लोग नहीं आएंगे। तो उस केस में भी इसको स्ट्राइक माना जाएगा कि अगर फिफ्टी परसेंट से ज्यादा कैजुअल लीव पे चले जाते हैं वर्कर्स एक दिन में, तो उस दिन को स्ट्राइक ही माना जाएगा। स्ट्राइक की डेफिनेशन में इसको इंक्लूड किया गया है, वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये पूछ सकते हैं कि कितने वर्कर जो है अगर वो एक साथ छुट्टी पे चले जाएं, कैजुअल लीव पे चले जाएं एक गिवन डे पे, तो उसको स्ट्राइक के अंदर इसको इंक्लूड करा जाएगा। तो फिफ्टी परसेंट है इसका। वर्कमैन, जैसे मैंने कहा जेंडर न्यूट्रल करने कोड्स को कहा शुरू है, तो वर्कमैन को इसके अंदर मॉडिफाई करके क्या कर दिया गया है, वर्कर डेफिनेशन कर दी गई है, जेंडर न्यूट्रलिटी की तरफ बढ़ा है, ठीक है। अगला देख लेते हैं, investigation and inquiry have to be completed within ninety days from the date of suspension of the worker. अगर किसी वर्कर को सस्पेंड किया जाता है ना, तो इस केस में क्या होगा कि नब्बे दिन के अंदर इंक्वायरी को कंप्लीट करा जाना चाहिए। तो ये इंपॉर्टेंट एक प्रोविजन है, पूछ सकते हैं।
स्ट्राइक्स एंड लॉकआउट्स की बात कर लेते हैं। तो ये सब सेम ही है, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट की तरह ही है लगभग। तो उसमें क्या है, स्ट्राइक के प्रोविजन है कि स्ट्राइक के लिए क्या है, तो वही सब चीजें इसमें दी हुई हैं। तो स्ट्राइक के लिए मिनिमम चौदह दिन का नोटिस देना पड़ेगा आपको, चौदह दिन का नोटिस से पहले आप स्ट्राइक नहीं कर सकते। और ये नोटिस जो है वो साठ दिन तक वैलिड रहेगा, मैक्सिमम सिक्सटी डेज तक वैलिड रहेगा। तो यही है इसमें। इसके अंदर और क्या है, ये सब चीजें हमने इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट नाइनटीन फोर्टी सेवन जो पिछली वीडियो में डिस्कस करा था उसमें भी डिस्कस करी थी। तो उसमें भी यही था कि अगर कोई कॉन्सिलेशन प्रोसीडिंग आपकी चल रही है, समझौते वाली कार्रवाई चल रही है कॉन्सिलेटिंग ऑफिसर के पास, तो उसके दौरान आप स्ट्राइक नहीं कर सकते। और जब वो प्रोसीडिंग खत्म हो जाएंगी उसके सात दिन के अंदर भी आप स्ट्राइक नहीं कर सकते। तो ये भी उसके अंदर ही सेम प्रोविजन है, इसमें दिए गए सेवन डेज। और यदि किसी ट्राइब्यूनल के पास पड़ा, इंडस्ट्रियल ट्राइब्यूनल के पास या नेशनल ट्राइब्यूनल के पास आपका केस चल रहा है, तो उसके दौरान भी आप स्ट्राइक नहीं कर सकते। और जब वो उसका डिसीजन आ गया उसके सिक्सटी डेज के अंदर भी आप नहीं कर सकते। तो सेवन डेज इस कंडीशन में आपको याद रखना है, ठीक है ना, कॉन्सिलेटिंग ऑफिसर, और सिक्सटी डेज इन ट्रिब्यूनल। अगला, ठीक है, अगर कोई स्ट्राइक होती है, ठीक है ना, तो उसका जो डिसीजन है आपको कॉन्सिलेशन ऑफिसर को पांच दिन के अंदर अंदर बताना है। सपोज करो कोई प्रोसीडिंग चल रही है तो उसकी अगर आप स्ट्राइक करना चाहते हैं तो उसको पांच दिन के अंदर कॉन्सिलेशन ऑफिसर के अंदर बताना, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। This provision has been applied in all establishment in general, very important. तो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट के सेक्शन बाईस में हमने पढ़ा था कि ये पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज के लिए था वो स्पेशली एक्ट, पब्लिक यूटिलिटी है ना, जैसे वाटर, इलेक्ट्रिसिटी हो गई, ठीक है ना, बैंक हो गए, रेलवे हो गई, तो इनके अंदर कुछ करनी है स्ट्राइक तो उसके प्रोविजन थे जो पीछे पड़े थे। अब इसके अंदर क्या कहा गया है कोड के अंदर कि ये सबके लिए ही वैलिड होगा, चौदह दिन का नोटिस और साठ दिन की वैलिडिटी और कॉन्सिलेशन ऑफिसर सात दिन और सिक्सटी डेज अगर इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल वाला, ये सारे के सारे प्रोविजन सारी एस्टेब्लिशमेंट के लिए लागू होंगे, पब्लिक यूटिलिटी के लिए नहीं है। तो इसके पीछे बहुत विवाद भी हुआ था कि ऐसा नहीं होना चाहिए क्योंकि इसका मिसयूज कर सकती है गवर्नमेंट जो है किसी स्ट्राइक को दबाने के लिए, ठीक है ना। तो ये अब ओवरऑल सबके लिए कर दिया गया। अगला, सेवन और more members of the trade union subscribing to their names apply for, अच्छा तो रजिस्ट्रेशन कैसे होगी ट्रेड यूनियन की? तो ट्रेड यूनियन के लिए कोई भी यूनियन के सात या उससे ज्यादा लोग मिनिमम चाहिए, सात लोग अगर साइन करके रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी को देंगे तो रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और एटलीस्ट दस परसेंट और सौ वर्कर, जो भी लेस है, विच एवर इज लेस, दस परसेंट और सौ, ये सेम ही है इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट वाले में हमने पढ़ा था, सेम है ये बिल्कुल। Whichever is less must be the member of trade union on date of application. तो अगर जो एक ऑर्गेनाइजेशन है या इंडस्ट्री है उसकी यूनियन है तो मिनिमम दस परसेंट वर्कर उस यूनियन के अंदर होने चाहिए या मिनिमम सौ वर्कर होने चाहिए, विच एवर इज लेस, तो वो उसके अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं ट्रेड यूनियन रजिस्ट्रेशन के लिए। सात से कम नहीं होने चाहिए, ये भी हमने देखा था, पर वो वाला इसमें हटा दिया गया है थिंक।
Industrial establishment having or employed 100 or more workers during previous 12 months may constitute a work committee to, अच्छा तो एक वर्क कमेटी का बनाने का इसमें प्रावधान रखा गया है, जिसका कि काम क्या होगा, to promote protective measures for securing and preserving sensible relation between, तो एम्प्लॉयर और वर्कर के बीच में रिलेशन अच्छे बने रहे उसके लिए एक वर्क कमेटी बनाई जाएगी, ठीक है। वर्क कमेटी क्या होगी, उस कंपनी के अंदर क्या होगी जिसके अंदर की 100 से ज्यादा का लोग काम कर रहे हैं पिछले प्रीवियस मंथ में, उनके अंदर एक वर्क कमेटी बनाना मैंडेटरी कर दिया गया है। तो ये प्रोविजन पूछ सकते हैं कि वर्क कमेटी का क्या प्रोविजन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है यार, ये क्वेश्चन बन सकता है, इसकी हाई प्रोबेबिलिटी है बहुत। ये नया कंसेप्ट है नेगोशिएटिंग यूनियन का एक दिया गया है इस एक्ट के अंदर, तो ये हमने ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट में नहीं पढ़ा था, तो ये नया है इसलिए पूछा जा सकता है। तो नेगोशिएटिंग यूनियन क्या होती है, तो क्या कहना है कि किसी भी एम्प्लॉयर के या वर्कर के बिहाफ पे कोई यूनियन जो नेगोशिएट करेगी एम्प्लॉय के, एम्प्लॉयर के साथ बैठ के बातचीत करेगी, अपने इश्यूज लाएगी, उसको कहा गया नेगोशिएटिंग यूनियन। अब क्या होता है, एक कंपनी या इंडस्ट्री के अंदर बहुत सारी यूनियंस होती हैं, अलग-अलग वर्कर्स अलग-अलग यूनियन का पार्ट होते हैं, तो भाई कौन सी वर्कर को रिप्रेजेंट कर रही है ये गवर्नमेंट को या मैनेजमेंट को नहीं पता चलता है। तो उसके लिए उन्होंने कहा कि नेगोशिएटिंग यूनियन कौन सी मानी जाएगी जिसके अंदर की एटलीस्ट 51% ऑफ द वर्कर्स होंगे उसके मेंबर। सपोज करो 1000 एक किसी कंपनी में वर्कर्स हैं, तो उनमें से अगर किसी एक यूनियन को नेगोशिएटिंग यूनियन का दर्जा मिलना है तो उसके लिए कम से कम 510 लोग जो हैं उसके मेंबर होने चाहिए, तभी वो नेगोशिएटिंग यूनियन उसको मानी जाएगी जो कि एम्प्लॉयर से नेगोशिएट करेगी on behalf of the workers. और सपोज करो बहुत ज्यादा यूनियन है किसी उसमें, सपोज करो 3 या 4 है, तो उस केस में किसी में भी 51% वर्कर है नहीं, ठीक है ना। सपोज करो 1000 है, ठीक है, तो किसी में सपोज करो 4 है तो ढाई सौ ढाई सौ है सब। अब किसी एक के पास तो है नहीं 51%, तो भाई कौन सी नेगोशिएटिंग मानी जाएगी। तो उन्होंने कहा है कि इस केस में क्या होगा, जो भी यूनियंस का सम, ऐसी यूनियंस इकट्ठे हो जाएं जिनका कि अंदर एटलीस्ट 20% हो, एटलीस्ट जिसमें 200 वर्कर होंगे, और उनको मिला के सब पहली दो को मिला के 500 हो रहे हैं वर्कर, तो अभी भी 51% नहीं हो रहे, तो 3 को मिला लो कि कोई भी जिसमें कि उनका 51% वर्कर से ज्यादा हो जाएंगे, 3 को मिला के उनको नेगोशिएटिंग यूनियन माना जाएगा। तो इस केस के अंदर कहा गया था कि एटलीस्ट 20% तो ठीक है, ऐसा भी हो सकता है कि इसमें 20% भी ना हो। सपोज करो 10% यूनियन रजिस्टर कराने के लिए 10% चाहिए वर्कर, तो 1000 के अंदर अगर सपोज करो कि 100-100 वाली 10 हो जाए, ठीक है ना, 100-100 वाली 10 हो जाए यूनियन, तो उस केस में क्या करोगे, क्योंकि किसी में 20% एटलीस्ट होंगे नहीं, तो इसको क्लैरिटी नहीं है कोड के अंदर अभी भी। तो बस नेगोशिएटिंग यूनियन का आपको याद रखना है, एटलीस्ट 51% वर्कर्स होने चाहिए उस यूनियन के अंदर, और अगर 51% नहीं है तो एटलीस्ट 20% होने चाहिए किसी यूनियन में, और उनका जो मिलाप करके 51 हो रहे हैं तो उनको मिलके माना जाएगा नेगोशिएटिंग। आई होप ये क्लियर होगा, बहुत सिंपल कंसेप्ट है।
अदर प्रोविजंस देख लेते हैं और कौन कौन से इंपॉर्टेंट है। Existing threshold for workers for the purpose of seeking permission before closure, retrenchment and lay off by establishment has been increase to 300। ठीक है, तो मिनिमम अगर आपको 300 वर्कर की स्ट्रेंथ होनी चाहिए एस्टेब्लिशमेंट में, अगर आपको परमिशन चाहिए क्लोजर, रिट्रेंचमेंट या ले ऑफ की, तो उसके लिए आपको परमिशन लेनी पड़ेगी अगर आपके पास 300 मिनिमम वर्कर है। ठीक है ना, उससे कम आपको परमिशन लेने की जरूरत नहीं है, इसमें आपको परमिशन लेनी पड़ेगी। 300 है तो तीन मिनिमम, पहले कम थी, 100 थी आई थिंक, उसको अब 300 कर दी गया। रीस्किलिंग फंड, ये भी नया है। ठीक है, तो क्या है रीस्किलिंग फंड में कि भाई अगर आप ले ऑफ कर रही हो और लोगों को निकाल रहे हो, रिट्रेंचमेंट कर रहे हो, तो उस केस में क्या होगा, जो आप लोगों को निकाल रहे हो उनके 15 दिन की wages of last drawn wages वो आपको एक फंड में डालनी पड़ेंगी, उसका पैसा फंड में आएगा पंद्रह परसेंट, पंद्रह दिन की वेजेस का। उससे जो आपने लोग निकाले हैं ना उनको रीस्किल किया जाएगा ताकि वो अगली जॉब पे जा सके। ठीक है, तो रीस्किलिंग फंड एक बनाया गया जिसमें 15 दिन की वेजेस डाली जाएंगी जो लोग निकाले गए, और इस फंड का पैसा रीट्रेनिंग में या रीस्किलिंग में आपको 15 दिन ऑफ रिट्रेंचमेंट के 15 दिन के अंदर अंदर, सॉरी 45 दिन के अंदर अंदर आपको इसको यूज करना ही करना। ग्रीवियंस रिड्रेसल कमेटी, तो ये भी हमने ग्रीवियंस रिड्रेसल मैकेनिज्म वगैरह सब डिस्कस करा था रिलेशंस में। तो देख लेते हैं, तो ये कहना कि हर एस्टेब्लिशमेंट जिसमें 20 से ज्यादा वर्कर होंगे उसके अंदर कंपनी को ग्रीवियंस रिड्रेसल कमेटी बनानी पड़ेगी एक। ठीक है, तो मिनिमम इसमें पूछ सकते हैं कितने वर्कर चाहिए ग्रीवियंस रिड्रेसल कमेटी बनाने के लिए, 20 और more workers. It consist of equal representatives from employer and workers, दोनों एम्प्लॉयर और वर्कर के इक्वल रिप्रेजेंटेटिव्स होने चाहिए। Maximum number of members has been included, हाँ ये इंपॉर्टेंट है। तो जो मैक्सिमम नंबर ऑफ जो इसमें कमेटी में मेंबर होंगे ना, कमेटी में एक तो बात ये होगी कि एम्प्लॉयर के भी मेंबर होंगे, एम्प्लॉइज के भी होंगे, ठीक है ना, और इसमें 6 से आप कर दिए गए 10 मेंबर आप हो सकते हैं ग्रीवांस रिड्रेसल कमेटी में, जीआरसी में, और 20 या 20 से ज्यादा वर्कर होंगे तभी ये लागू होगा। इंडस्ट्रियल ट्राइब्यूनल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है यार। ये देखो इसमें क्या चेंज करा गया कि पहले हमने पढ़ा था पिछले वीडियो में कि लेबर कोर्ट होता है एक, ठीक है ना, इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल होती है, नेशनल ट्रिब्यूनल होती है, एक बोर्ड होता है यहाँ पे, ठीक है ना, बोर्ड होता है इनके बीच में, कॉन्सुलेटिंग ऑफिसर होता है। तो इस केस में क्या कहा गया कि सिर्फ जो इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल है ना वही आपकी बॉडी रहेगी जो एजुकेशन एडजुडिकेशन रादर कर सकती है अपील्स के अगेंस्ट ऑफ कॉन्सुलेशन ऑफिसर के। ठीक है, कॉन्सुलेशन ऑफिसर के आप रिवॉर्ड्स जो अवार्ड दिया उसने उससे आप सहमत नहीं है तो अपील जो है आप सिर्फ आप इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल में कर सकते हैं, लेबर कोर्ट या नेशनल ट्रिब्यूनल में आप नहीं करेंगे। तो only industrial tribunal has been envisaged as the adjudicating body to decide appeals against the decision of the conciliation officer in place of labor courts, court of inquiry and board. तो ये तीनों के अब हटा दी गई, labor court, कोर्ट ऑफ इंक्वायरी और बोर्ड जो आईडीए में दिए हमने पिछले वीडियो में पढ़े थे वो अब हट गए हैं, सिर्फ इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल है। तो क्वेश्चन क्या बनेगा, which is the only body of adjudication under the industrial relation code 2020, तो इसका आंसर होगा इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल्स। हाँ, और इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल्स का हमने कॉन्स्टिट्यूशन भी पढ़ा था कि उनमें कितने मेंबर होते हैं, तो ए वन मेंबर बॉडी होती है, सिंगल मेंबर बॉडी। तो इसके अंदर करके अब कर दिया गया वो जो जुडिशियल मेंबर था, एक्स हाई कोर्ट का जज था शायद, उसमें हमने पढ़ा था, तो उसके साथ साथ अब एक और एडमिनिस्ट्रेटिव मेंबर भी होगा ट्रिब्यूनल में, तो दो मेंबर की अब ये ट्रिब्यूनल कर दी गई है एक से। तो ये इंपॉर्टेंट चेंज इसमें लाया गया है। Awards passed by tribunal will be enforceable on expiry of 30 days, तो ये इसमें कहा गया है 30 दिन के बाद उसको कर सकते हैं एनफोर्स, ठीक है। और ये वही फाइन्स वाला आ गया। और फाइन्स वाला सेम है, अगर फाइन वाला कहीं भी आए तो मिनिमम, अगर फाइन करना है तो मिनिमम अंडर सेक्रेटरी लेवल का बंदा होना चाहिए सेंट्रल गवर्नमेंट का, या equivalent rank on the state government, अगर स्टेट गवर्नमेंट फाइन कर रही है। और जो अवार्ड दिया गया है ट्रिब्यूनल का ना, इसके अंदर ये भी बहुत, इसमें भाई यार बहुत कंटेंशन हुई थी, इसमें बहुत लड़ाई हुई थी, मतलब बहुत शोर मचा था कि इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल के अवार्ड को मॉडिफाई भी कर सकती है सेंट्रल गवर्नमेंट या अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट, और रिजेक्ट भी कर सकती है अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट, ठीक है ना। तो ये एक और चेंज लाया गया है। एक और कंसेप्ट आप देख लेते हैं अगला, फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नया ये लाया गया है निश्चित अवधि रोजगार। तो ये क्या कहता है, it is refers to the workers employed for a fixed duration on basis of a signed contract. तो कॉन्ट्रैक्चुअल लेबर है बेसिकली, जो इसमें कि एक कॉन्ट्रैक्ट साइन होता है कि भाई छह महीने के लिए, दो महीने के लिए, एक साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट पे किसी बंदे को हायर किया जाता है किसी प्रोजेक्ट के लिए, एक छोटे टाइम के लिए। तो इसको क्या जाता है fixed term employment as compare to permanent employ, जो कि परमानेंट एम्प्लॉय होते हैं जो किसी भी कंपनी के, जो कि उनके रोल्स पे होते हैं, उनकी कोई लिमिट नहीं है, वो मतलब रिटायरमेंट तक वहां काम कर सकते हैं। फिक्स टर्म में क्या है कि फिक्स टर्म है कि एक साल, दो महीने, तीन महीने, उस कॉन्ट्रैक्ट में जो स्पेसिफाइड है उसके हिसाब से ये काम करेंगे। तो इनके जो अधिकार हैं वो इस कोड में उनका ध्यान रखा गया है। तो ये क्या कहता है, the court entitles fixed term employees same benefits as permanent employee. जो परमानेंट एम्प्लॉइज को अधिकार दिए जाते हैं, बेनिफिट दिए जाते हैं, medical insurance, pension, conditions of work, वो सारे सेम होंगे फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट के वर्कर्स के लिए भी एज जो कि परमानेंट एम्प्लॉइज को दिए जाते हैं। I hope ये क्लियर होगा, आसान था। अगला देखते हैं, retrenchment, lay off and closure. तो डिफरेंस क्या है, रिट्रेंचमेंट होता है परमानेंट, कंपनी ने आपको परमानेंट निकाल दिया। ले ऑफ होता है टेम्परेरी, कि आपको थोड़े टाइम के लिए निकाला है फिर आप वापस एम्प्लॉय कर सकते हैं, ठीक है। तो ये डिफरेंस है बेसिक। क्लोजर मतलब परमानेंट क्लोज ही कर दी कंपनी, आप रिट्रेंचमेंट में कंपनी चल रही है पर आपको निकाल दिया, क्लोजर में परमानेंटली बंद कर दी, ठीक है। तो परमानेंट रिट्रेंचमेंट में क्या होता है, एम्प्लॉयर को तीन महीने का नोटिस देना पड़ेगा या फिर तीन महीने के पैसे निकाले हुए रिट्रेंच्ड वर्कर को देने पड़ेंगे। तो तीन महीने का नोटिस याद रखना है इसमें।
ले ऑफ अगर टेम्परेरी निकाल रहे हैं तो 50% of the basic and DA देना पड़ेगा जिसको कि निकाला गया, और उसको इसमें ले ऑफ के अंदर क्योंकि ये टेम्परेरी है तो एक मंथ का नोटिस देना पड़ेगा। तो रिट्रेंचमेंट में तीन महीने का और यहाँ एक महीने का, और 50% देनी पड़ेगी of basic and DA. Closure, अगर क्लोज कर रहे हैं कोई भी कंपनी तो उसका जो नोटिफिकेशन है आपको गवर्नमेंट को नोटिफाई करना पड़ता है कि भाई हम बंद कर रहे हैं हम कंपनी, तो वो आपको 60 दिन का एडवांस नोटिस देना पड़ेगा बंद करने से पहले गवर्नमेंट का। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, कितने दिन उनको नोटिस देना पड़ेगा, 60 days. Provision of compensation of closure to those workers who are in condition not less than 1 year, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। पेनल्टीज देख लेते हैं। पेनल्टीज फॉर डिफरेंट ऑफेंसेस, अलग अलग तरीके के ऑफेंस की अलग अलग पेनल्टी है, तो सारी हम नहीं याद कर सकते, ठीक है, ना ही आपको करनी चाहिए, कंफ्यूज हो जाओगे। जो बेसिक है हम वो देख लेते हैं, ठीक है। तो ले ऑफ, रिट्रेंचमेंट और क्लोजर से रिलेटेड अगर कोई पहली बारी ऑफेंस कर रहा है, ले ऑफ, रिट्रेंचमेंट या क्लोजर से कर रहा है, तो 1 लाख की मिनिमम पेनल्टी होगी और 10 लाख तक ये एक्सटेंड हो सकती है पहली बार, ठीक है। और अगर दूसरी बारी कर रहे हो रिपीटेड ऑफेंस 5 साल के अंदर, ठीक है ना, तो क्या होगा, मिनिमम होगी 5 लाख और इसको 20 लाख तक एक्सटेंड कर सकते हैं। अब प्लस इसमें आपको 6 महीने की इम्प्रिजनमेंट भी, जेल भी दे सकते हैं, ठीक है। तो अब ये था हमारा industrial relations कोड 2020। तो अगर अभी तक आपने ब्रेक नहीं लिया तो रिवीजन करने के बाद ब्रेक ले लेना, फिर आगे चलना, नहीं तो अगर आपने ले लिया ब्रेक तो आप आगे देख सकते हैं। तो इसके अंदर बेसिक रिवीजन कर लेते हैं फिर से हम, ठीक है ना। तो इंडस्ट्रियल रिलेशन कोड 2020, उसमें क्या क्या चीजें देखी। तो पहली चीज क्या देखी, कितने चैप्टर हैं, 14 और 3 स्केड्यूल्स हैं। इसमें हम इंडस्ट्री की डेफिनेशन में से एक्सक्लूड क्या क्या कर रहे हैं, कौन कौन सी चैरिटी वाली इंपॉर्टेंट है, डोमेस्टिक सर्विस या फिर कोई सेंट्रल गवर्नमेंट जो नोटिफाई कर दे, ठीक है। अगला, वर्कर वर्कर के लिए जो सैलरी लिमिट है सुपरवाइजरी रोल में कितनी कर दी गई है, 10,000 से कर दी गई है 18,000 पर मंथ। अगला, स्ट्राइक, उसकी डेफिनेशन में क्या चेंज किया गया है, जो मास बंक यानी मास कैजुअल लीव है जिसमें 50% से ज्यादा लोग छुट्टी पे हैं, कैजुअल लीव पे हैं, उसको स्ट्राइक माना जाएगा, ठीक। और स्ट्राइक के लिए कितने, 14 दिन का नोटिस, 60 डेज तक वैलिड रहेगा और सब एस्टेब्लिशमेंट के लिए लागू कर दिया गया, ऑल एस्टेब्लिशमेंट्स, ठीक है ना। 7 दिन तक कंसिलेशन ऑफिसर अगर प्रोसीडिंग चल रही है उसके एंड होने के बाद 7 दिन तक वो नहीं कर सकता स्ट्राइक, ठीक है ना। 60 डेज वाला किसके लिए था, अगर ट्रिब्यूनल में चल रही है तो ट्रिब्यूनल में जब कार्रवाई चल रही है तब, और जब कार्रवाई ट्रिब्यूनल में खत्म होगी उसके साठ दिन तक कोई स्ट्राइक नहीं होगी, ठीक है ना। सारे इनके अप्लाई करा जाएगा। और अगला था ट्रेड यूनियन के बारे में पढ़ा था हमने कि उनकी रजिस्ट्रेशन के लिए क्या था, दस परसेंट मिनिमम या सौ सौ वर्कर हो, होने चाहिए minimum, which ever is less, तो आप रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और सिर्फ सात लोगों के साइन चाहिए मिनिमम, सेवन सिग्नेचर्स, ठीक है ना। अगला हमने क्या पढ़ा, वर्क्स कमेटी। वर्क्स कमेटी बनाई जाएगी शांति बनाए रखने के लिए एम्प्लॉयर्स और एम्प्लॉय के बीच में। इसके लिए मिनिमम अगर सौ वर्कर हैं, सौ से सौ ज्यादा वर्कर हैं या सौ वर्कर हैं, तो आपको ये बनानी कंपलसरी है। फिर हमने एक बहुत इंपॉर्टेंट पढ़ा नेगोशिएटिंग यूनियन के बारे में कि 51% अगर उसकी स्ट्रेंथ है तो उसको माना जाएगा नेगोशिएटिंग। अगर 51% से कम है तो उसमें अगर मिनिमम 20% है तो कोई भी दो तीन जो मिला के अगर आपका 51% से ज़्यादा बन रहा है तो उनका कॉम्बिनेशन को माना जाएगा कि वो नेगोशिएटिंग यूनियन है, ठीक है ना। एक रीस्किलिंग फंड की बात की थी कि रीस्किलिंग अगर किसी को आप रिट्रेंच करते हैं वर्कर को तो उसके पंद्रह दिन की वेजेस आपको इस फंड में डालनी पड़ेंगी और उस पैसे को पैंतालीस दिन के अंदर यूज करना पड़ेगा वर्कर को रीस्किल करने के लिए, ठीक है ना। उसके बाद हमने बात करी थी ग्रीवेंस रिड्रेसल कमेटी की कि भाई शिकायत के लिए कमेटी कब बनानी है, ठीक है ना। अगर इसमें क्या था बीस या बीस से ज्यादा वर्कर्स होंगे तो, तो ये याद रखना बीस से तो ही ग्रीवेंस रिड्रेसल कमेटी बनेगी। और मैक्सिमम इसमें पहले छह थे मेंबर, अब इसमें कितने कर दिए गए हैं, दस मेंबर कर दिए गए हैं, छह से। एडजुडिकेशन के लिए लेबर कोड वगैरह कुछ नहीं, अब सिर्फ इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल में ही इनको एडजुडिकेशन के लिए भेजा जाएगा। Labour code, court of inquiry, ये सब इसके अंदर नहीं रहेगी, ठीक है ना। और क्या देखा था फिर हमने, फाइन्स, ठीक है ना। फाइन के लिए मिनिमम वही अंडर सेक्रेटरी लेवल, ठीक है ना। फिर हमने देखा fixed term employment. Fixed term employment जो बेनिफिट रहेंगे सेम रहेंगे परमानेंट एम्प्लॉयज के तरह, ठीक है ना। रिट्रेंचमेंट मतलब निकाल दिया तो उसके लिए तीन महीने का नोटिस देना पड़ेगा, और अगर ले ऑफ करा है टेम्परेरी तो एक महीने का नोटिस और fifty percent of basic and DA ये देना पड़ेगा, ठीक है। और ऑफेंसेस लास्टली हमने देखे थे, ऑफेंसेस क्या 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 फाइन होंगे। पहला ऑफेंस करेंगे रिट्रेंचमेंट, ले ऑफ और क्लोजर से रिलेटेड, तो उस केस में एक लाख से दस लाख का फाइन रिपीट कर लेंगे तो पांच लाख से बीस लाख का फाइन प्लस छह महीने तक की जेल भी हो सकती है। तो ये बेसिकली हमने इंडस्ट्रियल रिलेशन कोड में मोटा मोटा चीजें पढ़ी हैं, ठीक है। तो ये आप सारी अगर आप देखना चाहते हो तो एक बार रिपीट भी देख सकते हो इंपॉर्टेंट प्रोविजन, ये ब्रीफ मैंने आपको कर दी जिससे आपको रिवीजन हो जाए। अब आप ब्रेक ले सकते हो चाहो तो, नहीं तो अगर आप ठीक हो अभी आप पढ़ सकते हो तो अगले कोड पे हम चलते हैं। दो कोड और बचे हैं, वो हम छोटे छोटे हैं, इतने बड़े नहीं है, फटाफट हम कवर करने वाले हैं उन्हें। तो आइए दोस्तों अगला कोड देख लेते हैं, कोड ऑन सोशल सिक्योरिटी 2020, ठीक है। तो इसमें देख लेते हैं क्या क्या प्रोविजन है, इंपॉर्टेंट ही देखेंगे, ठीक है ना। तो हम्म तो it is a code to amend and consolidate laws relating to social security. The goal is ex to extend social security to all employees and workers, either organized or unorganized sector. तो इसमें वही है, कंसोलिडेट करना है लॉज को, एम्स वही है हमारा, पर इसके अंदर क्या है, ऑर्गेनाइज सेक्टर और अनऑर्गेनाइज सेक्टर के वर्कर्स को भी इंक्लूड कर दिया गया है, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ऑर्गेनाइज सेक्टर जो है ना, ये हमारा अप्रोक्सीमेटली 90% वर्कफोर्स को करता है केटर। तो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है जो, उसके जो सोशल सिक्योरिटी के प्रावधान है वो भी इसके अंदर इंक्लूड कर देंगे। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चेंज है इस कोड के अंदर। अब इसके अंदर कितने एक्ट है जो अमेलगमेट किए गए हैं, नौ एक्ट उन एक्ट हैं जो कि करेंगे। मैं आपको दिखा देता हूँ कौन कौन से, आपको याद सारे नहीं करने। ऑब्वियसली सोशल सिक्योरिटी पे कोड है तो सोशल सिक्योरिटी के प्रोविजन से ही रिलेटेड होंगे ये एक्ट। तो कौन कौन से, employee compensation act, ESIC act, EPF provident fund वाला act, E employment exchanges act, maternity benefit act, gratuity वाला एक्ट, ठीक है ना, cine workers and welfare fund act, building and other construction work act and unorganised workers social security act 2008। इन नौ को इकट्ठा कर दिया गया है। इसके अंदर अलग अलग चैप्टर्स बना दिए हर एक्ट के रिलेटेड, ठीक है ना। तो इसमें कितने चैप्टर हैं, चौदह ही चैप्टर हैं जैसे मैंने आपको बताया। तो सोशल सिक्योरिटी होती क्या, इंपॉर्टेंट नहीं है इतना, डेफिनेशन आपको पता ही होगी। तो provision protection afforded to employees, unorganised worker, gig workers and platform worker. अब ये जो गिग वर्कर और प्लेटफॉर्म वर्कर है ना, इनको इंक्लूड कर लिया गया यार इसके अंदर। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इनको पूछ सकते हैं गिग वर्कर क्या है, प्लेटफॉर्म वर्कर क्या है। अब इसके अंदर बेसिकली आपको समझाने के लिए लेमैन लैंग्वेज में, जैसे जो आपके जो ऐप वाले जो वर्कर हैं, ठीक है, जैसे कि ऐप बेस्ड सर्विसेज हैं, जोमैटो है, ठीक है, स्विगी है, ओला है, उबर है, तो उनके अंदर जो वर्कर हैं वो पेरोल पे नहीं होते एक्चुअली कंपनी के, वो कॉन्ट्रैक्ट पे एक तरह से उनके साथ काम करते हैं, वो मतलब उनको वो काम देती है कंपनी, तो वो अपना कमीशन काट लेती है बस। तो उनकी सोशल सिक्योरिटी का क्या, तो वो बहुत बड़ा एक फैक्टर था जो कि इसके अंदर इंक्लूड किया गया कि गिग और प्लेटफॉर्म वर्कर्स को जो है सोशल सिक्योरिटी प्रदान की गई है इस कोड के अंदर, उनको मान्यता दी गई है और उनकी जो सोशल सिक्योरिटी है related to income, old age, unemployment, sickness, maternity, सब कुछ इसके अंदर कंसिडर किया गया है। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे हम देखेंगे डेफिनेशन वगैरह इनकी क्या होती है। ठीक है, तो मिनिमम इसमें जो थी पहले थी वही दस या थी या पंद्रह हजार थी, तो वर्कर की डेफिनेशन इसके अंदर कर दी गई है अठारह हजार। तो पिछले वाले कोड में भी हमने देखा था कि पर मंथ कितनी है मिनिमम सुपरवाइजरी रोल में अठारह हजार, तो इसके अंदर भी अठारह हजार रुपए पर मंथ है, वो इसके अंदर कंसिडर किए जाएंगे वर्कर, इस एक्ट की डेफिनेशन, कोड की डेफिनेशन कह रहा हूँ। ठीक है, नया कंसेप्ट एक और है सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर, जो कि इसके अंदर इंक्लूड किया गया। तो सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर क्या है कि वो किसी और एम्प्लॉयर के अंदर एम्प्लॉयड नहीं है, but engages himself in any occupation in organised circle, organised sector subject to income limits. ठीक है ना, तो वो खुद ही सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर जो है उसको भी इसके अंदर इंक्लूड किया गया है। जैसे कि मैंने कहा चौदह चैप्टर हैं, अलग अलग जो एक्ट्स है ना उनको अलग अलग चैप्टर बना दिए। जैसे चैप्टर थ्री बना दिया ईपीएफ प्रोविडेंट फंड से रिलेटेड, ईएसआईसी का चैप्टर फोर कर दिया, फाइव कर दिया ग्रेचुइटी से रिलेटेड एंड सो ऑन। चौदह चैप्टर हैं, ऐसे नौ एक्ट इसके अंदर सबस्यूम किए गए हैं। अब हम इसके अंदर ना प्रोविजन देखेंगे। बेसिकली ये वही प्रोविजन होंगे as related to a particular act. तो हर चैप्टर के अंदर जैसे कि मैंने कहा एक एक्ट को रखा गया, तो उनके बेसिक प्रोविजन हम देखेंगे जो इंपॉर्टेंट है। ठीक है, सारी डिटेल में नहीं इसमें हम देखेंगे। ठीक है, जो इंपॉर्टेंट पेपर के हिसाब से, जैसे मैंने कहा लॉयर नहीं बनाना है आपको, उन्होंने लेबर लॉयर नहीं बनाना है, सिर्फ इंपॉर्टेंट प्रोविजन पता होने चाहिए वही देखेंगे। ठीक है, तो पहले देख लेते हैं एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड, ये चैप्टर थ्री इसको नाम दिया गया है। It is applicable to twenty और मोर एम्प्लॉइज। तो बीस से बीस से एम्प्लॉय है किसी वर्कर एस्टेब्लिशमेंट में, तो उसको ये प्रोविजन इस चैप्टर के लागू होते हैं। तो बीस या बीस से ज्यादा, तो ट्वेंटी प्लस हो गए ईपीएफ के लिए। ठीक है, अगला इसके अंदर तीन स्कीम्स हैं बेसिकली ईपीएफ वाली, कौन कौन सी हैं? तो employees provident fund scheme, employees pension scheme and employee deposit link scheme. तो इस चैप्टर के अंदर ये तीन जो हैं इन सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स, ये इसके अंदर डायरेक्टली दी गई हैं कि ये तीन स्कीम्स आपको करनी है। इसके अंदर कंट्रीब्यूशन कैसे होगा वो अगली स्लाइड में आपको दिखा देता हूं। तो पहले क्या होगा कि प्रोविडेंट फंड स्कीम जो है, मतलब अगर आप प्रोविडेंट फंड में कंट्रीब्यूट करते हैं ना, आपका एम्प्लॉयर भी करता है आप भी करते हैं, तो वही है कि जितना आप करोगे उतना कंट्रीब्यूशन आपका एम्प्लॉयर भी करेगा, और इसकी कंट्रीब्यूशन की लिमिट रखी गई है दस परसेंट ऑफ द वेजेस जो है वो देनी है एम्प्लॉय को भी और एम्प्लॉयर को भी हर महीने, ये इस फंड के अंदर, प्रोविडेंट फंड के अंदर। सिमिलरली पेंशन फंड के अंदर क्या है, सिर्फ एम्प्लॉयर को देनी है पेंशन फंड के अंदर, और ये देनी है eight point three three percent of the wages. सिर्फ ये परसेंटेजेस याद रखो। प्रोविडेंट फंड में एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय दोनों देंगे, बोथ।
इसमें सिर्फ एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट करेगा। और जो अगला है इंश्योरेंस, जो डिपॉजिट लिंक इंश्योरेंस है, उसमें सिर्फ एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट करेगा। तो पहली वाली में दोनों दस परसेंट ईच, इसमें एम्प्लॉयर 8.33%, इसमें employer one percent of the wages. तो ये चीजें आपको याद रखनी है, तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट कर लो, ये पूछ सकते हैं इसमें से, स्क्रीनशॉट ले लो। एक्सक्लूड, अब कौन कौन सी जो एस्टेब्लिशमेंट की डेफिनेशन है या इंडस्ट्री की डेफिनेशन है उसमें कौन कौन नहीं आते हैं इसके अंदर, ठीक है, एक्सक्लूजन हम देख रहे हैं। तो जो जो एस्टेब्लिशमेंट रजिस्टर्ड है कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट के अंतर्गत वो नहीं आएंगी इसके अंदर, और जो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज हैं वो इसके अंदर कवर नहीं होंगे इसे, वो ऑलरेडी कवर्ड है प्रोविडेंट फंड और एज ओल्ड में सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट की, तो उनको इसमें इंक्लूड नहीं करेंगे। अच्छा, अगला चैप्टर आ जाते हैं हम ईएसआईसी और एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन, ठीक है। तो इसमें देख लेते हैं, तो इसमें हमने जैसे पढ़ा था पीएफ वाले में, ईपीएफ वाले में मिनिमम बीस वर्कर होने चाहिए, ईएसआईसी में मिनिमम दस वर्कर होंगे, तो ये लागू हो जाएगा। और इसमें मैक्सिमम सैलरी लिमिट क्या है, जिन लोगों की सैलरी इक्कीस हजार से कम है वो ही लोग इसके अंदर काउंट किए जाएंगे एज वर्कर्स, ठीक है ना। और इसमें कंट्रीब्यूशन भी सेम है, तो डिफरेंट है, सॉरी, एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन रहेगा ज्यादा 3.25%, एम्प्लॉय का रहेगा 0.75, टोटल मिला के हो गया चार प्रतिशत ऑफ the wages, 3.25 employer का, 0.75 एम्प्लॉय का। और इसमें जो एक सौ पचहत्तर रुपए कम, उससे कम एक दिन में अर्न कर रहे हैं वो इंक्लूडेड नहीं रहेंगे, उनको कुछ पे नहीं करना, कंट्रीब्यूट नहीं करना एम्प्लॉयज को, उसमें सिर्फ एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट करेगा, ठीक। चैप्टर फोर ग्रेचुटी, तो चैप्टर फोर में भी क्या है, ग्रेचुटी पे प्रावधान है, तो ग्रेचुटी वाले एक्ट के हैं, तो ठीक है। ईपीएफ में आप वही आ जाते हैं, ईपीएफ में बीस प्लस, ठीक है, ईएसआईसी में दस प्लस, और ग्रेचुटी के लिए भी मिनिमम दस प्लस वर्कर चाहिए, ठीक है। और ग्रेचुटी कब मिलती है, जब आप मिनिमम पांच साल कंटिन्यूअस सर्विस दे देते हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन में। तो कंटिन्यूअस सर्विस बहुत इंपॉर्टेंट है, तो कंटिन्यूअस सर्विस इसकी डेफिनेशन दे रखी है, आपको याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना, मतलब उसमें ब्रेक नहीं होना चाहिए, ठीक है ना, बेसिक ये है। पांच साल लगातार किसी में कर रहे हैं तो आप ग्रेचुटी के लिए एलिजिबल हो जाएंगे, ठीक है। तो ग्रेचुटी मिलेगी कितनी, तो आपने छह महीने अगर एक्सीड, अ, एक्स, किसी कंपनी में काम करा है, फॉर एवरी कंप्लीटेड ईयर, हर साल जो आपने कंप्लीट किया है उस ऑर्गेनाइजेशन में, उसके पंद्रह दिन की वेजेस आपको मिलेंगी at the rate of last drawn, ठीक है। सपोज करो आपने पांच साल काम करा है किसी कंपनी में, तो हर साल के पंद्रह दिन, तो यानी पांच इंटू पंद्रह, पचहत्तर दिन की सैलरी या वेज ऑफ लास्ट सैलरी जो आपको मिली है ऑर्गेनाइजेशन से, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कई जगह एवरेज सैलरी दे देंगे, तो आपको ये ध्यान रखना है, लास्ट सैलरी के पंद्रह दिन ऑफ एवरी ईयर कंप्लीटेड ये ग्रेचुटी आपको मिलेगी, ठीक है ना।
और ये आपको तीस दिन के अंदर अंदर ग्रेचुटी देनी होगी। जो आपने छोड़ दिया या आपको निकाल दिया है उसके तीस दिन के अंदर अंदर आपको कंपनी को ये ग्रेचुटी देनी पड़ेगी। ये भी इंपॉर्टेंट है कि थर्टी डेज में इसकी पेमेंट होनी मैंडेटरी है। Chapter six maternity benefit again very important. तो मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट 1961 उसको इसमें चैप्टर सिक्स में डाल दिया गया है, ठीक है ना। चैप्टर्स भी पूछ सकते हैं यार कि कौन से में कौन सा चैप्टर है। वैसे वो स्टेट Prelims होता तो मैं कह देता पूछ लेंगे, इसमें थोड़ा यूपीएससी ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछता है, फिर भी पता नहीं मुश्किल बनाने के लिए आजकल यूपीएससी का कुछ पता नहीं है, तो पूछ भी सकते हैं कि कौन से चैप्टर में कौन सा है, ठीक है ना। चैप्टर सिक्स है मैटरनिटी पे, तो इसमें भी क्या है दस प्लस, तो सब में दस प्लस है अभी तक हमने देखे हैं, सिर्फ बीस प्लस किसमें है, ईपीएफ के प्रोविजंस के लिए वर्कर्स, ठीक। No employer shall knowingly employ a woman in an establishment during six weeks immediately following the day of her delivery, miscarriage or medical termination of pregnancy. तो जो एम्प्लॉयर है उसको अगर पता है कि किसी वुमेन के साथ किसी डिलीवरी हुई है, उसका मिसकैरेज हुआ है या मेडिकल टर्मिनेट करा उन्होंने प्रेगनेंसी को, तो उसके छह हफ्ते के अंदर कोई उसमें काम नहीं करवा सकता वुमेन से, ठीक है। Every woman shall be entitled to and shall be liable to payment of maternity at the rate of, मतलब अगर छुट्टी ले रही है मैटरनिटी के लिए, उसकी लिमिट मैं आपको अगली स्लाइड में बताऊंगा कि कितनी लिमिट वो मैक्सिमम है ये, तो उसके लिए उसको सैलरी दी जाएगी, उसकी वेजेस दी जाएंगी, जो कि एवरेज सैलरी उन डेज की बनेगी वो उसको दी जाएगी इन हर एब्सेंस, ठीक है, उसके पैसे नहीं कटेंगे, ठीक है। Woman shall be entitled to maternity benefit unless she has actually worked in establishment for period not less than 88 in. तो अगर मैटरनिटी बेनिफिट कब मिलेगा कि पिछले 12 महीने में वुमन ने एटलीस्ट 80 दिन वहां पे काम किया है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, तो ये मिलेगी बेनिफिट। और बेनिफिट कितने दिन की सैलरी है, maximum of 26 weeks can be claimed as maternity benefit. तो ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। तो उस समय मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट में लिखा था कि अमेंडमेंट हुई है 2017 में थी आई थिंक, कि कितनी है, तो ये 12 से शायद 26 कर दी गई थी। तो अब ये डायरेक्टली कोड में ही 26 वीक्स की छुट्टी पेड लीव मिलेगी और उसमें सैलरी कितनी मिलेगी, एवरेज सैलरी मिलेगी, ठीक है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि payment of medical bonus of पैंतीस सौ रुपए if no pre natal confinement और post natal care is provided by the employer free of charge. अगर कोई वो फैसिलिटी नहीं देता है प्री और पोस्ट नेटल, तो मेडिकल बोनस पैंतीस सौ रुपए का देना भी कंपलसरी है एम्प्लॉयर को। इतना ही देखेंगे इसमें। फिर अगला चैप्टर है एम्प्लॉय कॉम्पनसेशन। तो ये क्या कह रहा है कि उनको अप्लाई होता है एम्प्लॉयर और एम्प्लॉयज को जो कि ईएसआईसी के अंदर कवर नहीं होते हैं, उनको इसके अंदर करा गया है कि कॉम्पनसेशन किसमें दी जाएगी in case of death, serious bodily injury अगर हो जाती है, कोई एक्सीडेंट हो जाता है आपकी शॉप पे या फैक्ट्री में, तो उस केस में सात दिन के अंदर अंदर आपको जो है कॉम्पिटेंट अथॉरिटी को बताना पड़ेगा कि हमारे यहाँ ऐसा एक्सीडेंट हुआ है, ऐसे ऐसे इंजरी हुई है या डेथ हुई है, ठीक है।
Social security cess in respect of building and construction worker. तो बिल्डिंग एंड कंस्ट्रक्शन वर्कर का जो है वो चैप्टर 8 में किया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके अंदर कुछ चेंजेस किए गए हैं I think, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो मैं आपको बता देता हूँ briefly. They shall be levied at cess for the purpose of social security of building workers at the rate not exceeding 2% but not less than 1% of cost of construction incurred by the employer. Very important. तो ये क्या बोल रहे हैं कि हर कंपनी जो कंस्ट्रक्शन में काम करती है, बिल्डिंग में काम करती है, उनसे जो कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट है ना उसका मिनिमम 1% और maximum 2% of cost of project जो है वो एक सेस लिया जाएगा, जिस जो कि एक फंड में जाएगा, सोशल सिक्योरिटी फंड में, जो कि यूज किया जाएगा बिल्डिंग एंड कंस्ट्रक्शन वर्कर के लिए। वेरी इंपॉर्टेंट है। तो इसमें ये लिमिट पूछ सकते हैं कि कितने percent of the project cost है, मिनिमम 1%, मैक्सिमम 2% सेस जो है लिया जाएगा, ठीक है। और self assessment within 60 days of completion of building. तो जो अगर बिल्डिंग कंप्लीट हो गई है या प्रोजेक्ट कोई कंप्लीट हो गया है तो कंपनी को खुद मौका दिया जाएगा कि 60 दिन के अंदर अंदर आपको ये सेस की सेल्फ असेसमेंट बतानी है गवर्नमेंट को, ठीक है। तो 60 डेज का टाइम देते हैं प्रोजेक्ट कंप्लीशन के बाद। Every state government shall by notification appoint constitute a board name, state name, building others construction welfare board. तो एक हर स्टेट में, ठीक है, एक बोर्ड बनाया जाएगा, स्टेट गवर्नमेंट अपॉइंट करेगी, जिसका नाम होगा स्टेट नेम। जैसे सपोज करो यूपी का है तो UP building and other construction worker welfare board उसका नाम हो जाएगा। तो हर स्टेट ऐसा बनाएगी अपना अपना, और इसके अंदर जो होंगे मैक्सिमम 15 मेंबर होंगे, जिसमें कि एक चेयरपर्सन होगा जिसको कि स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉय करेगी और एक मेंबर सेंट्रल गवर्नमेंट भी अपॉइंट करेगी, और टोटल जो मेंबर है वो 15 से ज्यादा नहीं हो सकते। तो मेंबरशिप की वो पूछी जा सकती है कितनी है, 15 होंगे मेंबर, ठीक है। और इसमें इक्वल नंबर ऑफ मेंबर्स होंगे स्टेट गवर्नमेंट के, एम्प्लॉयर्स के और वर्कर्स के, इक्वल रिप्रेजेंटेशन इसमें दी गई है बोर्ड के अंदर। अगले चैप्टर पे आते हैं, chapter 9, social security of unorganised worker, जो कि ऐड की गए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जो 2008 वाला एक्ट है ना ऑर्गेनाइज वर्कर्स की सोशल प्रोटेक्शन, तो वो चैप्टर 9 में इंक्लूड कर लिया गया है। तो इसके अंदर भी भाई मिनिमम 10 प्लस, तो हर किसी में 10 प्लस वर्कर्स हमने भी देखे हैं, सिर्फ ईपीएफ को छोड़ के। ईपीएफ में कितने हैं, 20 प्लस। सेक्शन 109, धारा 109 याद कर लेना, इस कोड की है, सोशल सिक्योरिटी कोड। ये किससे रिलेटेड है, for social security fund for gig platform. तो गिग और प्लेटफॉर्म वर्कर जो मैंने आपको बताया थे उनके लिए एक फंड बनाया जाएगा, ठीक है, सोशल सिक्योरिटी फंड होगा, वो दिया गया है सेक्शन 109 में। तो गिग और प्लेटफॉर्म वर्कर से क्वेश्चन आएगा, तो इसलिए मैंने सेक्शन आपको यहाँ पे मेंशन कर दिया है। Central government shall formulate and notify from time to time suitable welfare scheme for unorganized worker funded by central government. तो सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफाई करेगी time to time welfare scheme for unorganized workers. Central and state government security fund बनाएंगे अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स के लिए, ठीक है, दोनों ही बनाएंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट भी बनाएगी, स्टेट भी बनाएगी। और जो फंड के अंदर पैसा आएगा ना, वो कहां से आएगा? वो गवर्नमेंट सीएसआर का जो प्रोविजन है ना कि एक से दो परसेंट आपको प्रॉफिट देना है सीएसआर का, जो कंपनीज एक्ट 2013 में दिया गया है, I think दो परसेंट है वो, हाँ, तो वो जो है आपको उस वो पैसा आप इस फंड में ले सकते हैं, social security fund of unorganised worker, जिसके अंदर की स्कीम्स जो लाई जाएंगी अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स के लिए, उसका पैसा वो ये वाला पैसा यूज कर सकते हैं इस फंड के। Every unorganised worker shall be eligible for registration provided he has completed 16 साल। तो मिनिमम एज क्या है? 16 साल है। आपको इसके अंदर अगर रजिस्टर करना है तो। गिग वर्कर, अब गिग और प्लेटफॉर्म आपको समझा चुका हूँ बेसिकली क्या डेफिनेशन देख लेते हैं, ठीक है। A person who performs work or participates in a work arrangement earns from such outside traditional employee relationship. Freelancers हो गए, ठीक है ना, फ्रीलांसर्स होते हैं ऑनलाइन जो काम करते हैं, ठीक है ना, पर्टिकुलर प्रोजेक्ट पे काम करा छोड़ दिया, पैसे मिले प्रोजेक्ट पे छोड़ दिया टीम, ठीक है ना। Independent contractor, project worker, temporary और पार्ट टाइम हायरीज, इनको बोला जाता है गिग वर्क, ठीक है। ऐसी प्लेटफॉर्म वर्कर होते हैं वही जो ऑनलाइन एप्स के लिए काम करते हैं। A form of employment in which organisation और individual use online platform to access other organisation individual to solve a specific problem to specific, तो ये वही चीज है एक्सचेंज ऑफ पेमेंट, ठीक है, ऑनलाइन ये फ्रीलांसर्स की तरह भी काम करते हैं। Central government shall by notification constitute a national social security board for unorganised worker, ये इंपॉर्टेंट है। तो नेशनल सोशल सिक्योरिटी बोर्ड बनाएगी central government for unorganised workers, और उसके मेंबर्स कौन कौन से होंगे, ये इंपॉर्टेंट है, ये जो मैं आपको बताने वाला हूं। ऐसी एक स्टेट गवर्नमेंट बताएगी, बनाएगी state social security board for unorganised workers, और उनके मेंबर्स क्या होंगे, सिमिलर है, वो मैं आपको अगली स्लाइड में बताऊंगा। तो मेंबर्स कौन से हैं ये देख लेते हैं। तो उसमें चेयरमैन होगा बोर्ड का, ठीक है ना, नेशनल सोशल सिक्योरिटी बोर्ड का फॉर अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर, इसका चेयरमैन होगा वो होगा union minister of labour and employment. Very very important question, ये पूछा जाएगा कि चेयरमैन कौन होता है नेशनल सोशल सिक्योरिटी बोर्ड का, तो union minister of labour and employment होता है। जो सेक्रेटरी होगा मिनिस्ट्री में, ministry of labour and employment का, वो वाइस चेयरमैन बन जाएगा, यानी कि जो ब्यूरोक्रेट हाईएस्ट लेवल पे होगा लेबर मिनिस्ट्री में, ठीक है ना, वो बन जाएगा वाइस चेयरमैन। और जो डायरेक्टर जनरल होगा लेबर वेलफेयर, वो बन जाएगा मेंबर सेक्रेटरी एक्स ऑफिशियल, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। और मैक्सिमम बहुत इंपॉर्टेंट है, कितने मेंबर्स होंगे इसमें, 35 मेंबर होंगे nominated by central government, very important. इसमें 35 है, अगले में I think 28 है, तो ये 35 है। स्टेट गवर्नमेंट भी ऐसा एक बोर्ड बनाएगी, स्टेट बोर्ड, जिसमें कि क्या होंगे, चेयरपर्सन कौन होगा, जो स्टेट मिनिस्टर जो होगा in charge of labour and employment, वो उसका चेयरपर्सन हो जाएगा। सेक्रेटरी वैसे ही सेम लेबर मिनिस्ट्री जो होगी उनकी, वो सेक्रेटरी बन जाएगा चेयरपर्सन, ठीक है। जो मेंबर्स होंगे सेक्रेटरी, वो स्टेट गवर्नमेंट बता सकती है कौन है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। मैम डिफरेंस क्या है, 28 मेंबर होंगे इसके अंदर, नेशनल वाली में 35 है, इसके अंदर कितने हैं स्टेट में 28 स्टेट।
ऑफेंसेस एंड पेनल्टीज, क्या क्या पेनल्टीज लग सकती हैं, ठीक है ना। तो वही है इसमें भी जो हमने पहले पढ़ा था, चैप्टर 12 में दी गई है ये, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, चैप्टर पूछने पे आ गए तो। और वही है कौन किसको कोर्ट के अंदर केस की सुनवाई कर सकता है, जो हमने पहले देखा था पहले वाले कोड में, मेट्रोपॉलिटिश मेट्रोपॉलिटिशियन जज, मेट्रोपॉलिटन जज और judicial magistrate of first class. तो ये दो लोग ही देख सकते हैं, इससे नीचे वाला कोर्ट कोई भी इसकी जो है इसके केसेस नहीं सुन सकता। Penalty depends upon the severity of offences. तो पेनल्टी क्या है, वही बेसिक वाली हम देख लेते हैं, फिर वही बहुत सारी अलग अलग पेनल्टीज है, मिनिमम और मैक्सिमम आपको याद रख लेना, ठीक है। Employer fails to pay any contribution, अगर एम्प्लॉयर जो है वो पे कर, नहीं कर पाता है, ग्रेचुटी नहीं कर पा रहा है, या ईपीएफ में कंट्रीब्यूट नहीं कर पा रहा है, या पेंशन में नहीं कंट्रीब्यूट कर पा रहा है, तो उसकी मैक्सिमम सजा जो है वो तीन साल की जेल हो सकती है। और मिनिमम सजा क्या है कि एक साल की जेल और फाइन एक लाख रुपए का, ठीक है ना। If employee contribution has been deducted from the wages and not paid, तो अगर उन्होंने डिडक्ट कर लिया, एम्प्लॉय से काट लिया और गवर्नमेंट के फंड में डालना भूल गए ईपीएफ के, तो एक साल की मिनिमम सजा और एक लाख रुपए का फाइन। और which shall not be less than two months but may be extended, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, छोड़ देते हैं, ठीक है ना। अगर ग्रेचुटी भूल जाता है वो जमा करना, काट लिया और जमा नहीं कर पाया, ठीक है ना, तो एक साल की सजा हो सकती है अप टू मैक्सिमम एक साल और फाइन पचास हजार, ग्रेचुटी वाले में थोड़ी। ये था हमारा कोड ऑन सोशल सिक्योरिटी, ठीक है। तो अब इसको भी रिवाइज करना पड़ेगा, तो रिवाइज करते हैं, ठीक है। तो देख लेते हैं इंपॉर्टेंट क्या क्या देखा हमने इसके अंदर। नौ जो है वो इसके अंदर लॉस को करा गया है अमेलगमेट, इसमें चैप्टर कितने हैं, चौदह। नौ लॉस सारे आपको याद नहीं करने हैं, पर आपको पता चल जाएगा सोशल सिक्योरिटी से रिलेटेड कौन से हैं, ईपीएफ, ग्रेचुटी, ईएसआईसी, ये सभी मैटरनिटी बेनिफिट, ठीक है ना। वेजेस की जो वर्कर की डेफिनेशन है वो कितनी कर दी गई है, पंद्रह हजार से इसमें कर दी गई है अठारह हजार per month. Self employed worker, इसकी डेफिनेशन हमने देखी थी, ठीक है ना, जो किसी और एम्प्लॉयर के अंदर नहीं है बट खुद के अंदर है, तो उनको भी ये बेनिफिट कवर्ड है इसके अंदर। चैप्टर थ्री हमने देखा था किस पे था बताओ, ईपीएफ, ठीक है ना। तो ईपीएफ में हमने देखा था प्रोविजन जो लागू होते हैं कितने वर्कर चाहिए मिनिमम, बीस प्लस, बाकी सब में कितने हैं दस प्लस। इसके अंदर कितने फंड है, तीन, एक पीएफ फंड है जिसमें कि एम्प्लॉय एंड एम्प्लॉयर दोनों कितने करेंगे, दस दस percent each of wages. Pension वाले में सिर्फ एम्प्लॉयर करेगा, कितने करेगा? 8.33%। इंश्योरेंस वाले में डिपॉजिट लिंक्ड, इसमें भी एम्प्लॉयर करेगा, कितना करेगा? 1% ऑफ वेजेस, ये इंपॉर्टेंट, ठीक है। फिर हमने देखा चैप्टर 4 ESIC, ठीक है ना, कितने वर्कर? 10 प्लस। कंट्रीब्यूट एम्प्लॉयर कितना करेगा, एम्प्लॉय कितना करेगा? 3.25, 0.75, टोटल मिला के 4% ऑफ वेजेस हो जाएगा इसमें, ठीक है। और ईएसआईसी के अंदर कवर्ड होने के लिए मैक्सिमम सैलरी की लिमिट कितनी है? 21,000 रुपए। पहले 15 थी, फिर 18, फिर अब 21 कर दी गई है इसके अंदर, ठीक है ना। उसके बाद देख लेते हैं हम और क्या है, ग्रेचुटी से रिलेटेड फिर हमने देखा, ठीक है ना, ग्रेचुटी चैप्टर नंबर 5, इसमें भी कितने वर्कर्स? 10 प्लस, ठीक है ना। मिनिमम सर्विस ग्रेचुटी क्लेम करने के लिए कितनी होनी चाहिए? 5 साल एक जगह कॉन्टिन्यूअस सर्विस। और ये ग्रेचुटी आप जब छोड़ दोगे, कंपनी रिजाइन कर दो या टर्मिनेट हो जाओ या निकाल दे, ले ऑफ हो जाओ, रिट्रेंच हो जाओ, तो उसके 30 दिन के अंदर आपको पैसा मिल जाए। फिर आया था चैप्टर 6 मैटरनिटी बेनिफिट, ठीक है ना। मैटरनिटी बेनिफिट ये भी कितने कब लागू होंगे प्रोविजन? जब 10 से ज्यादा लोग होंगे मिनिमम। कितने दिन की पेड लीव मिलेगी? मैक्सिमम 26 वीक की। और इसके साथ साथ मेडिकल बोनस कितना मिलेगा? 3500 रुपए, अगर आप कुछ प्रोविजन नहीं कर पा रहे हैं तो, ठीक है ना। फिर आया था चैप्टर 7 एम्प्लॉय कॉम्पनसेशन, एक्सीडेंट हो गए तो या डेथ होगी तो किसी की जॉब पे, तो इसके लिए नोटिस कितना देना है? 7 दिन के अंदर अंदर आपको बताना है अथॉरिटी को, रिपोर्ट करना है कि ऐसा कुछ हुआ है, ठीक है ना। इसमें इंपॉर्टेंट यही था। फिर हमें चैप्टर नंबर 8, चैप्टर 8 में हमने क्या देखा, एक सेस कलेक्ट करी गवर्नमेंट, ठीक है ना, बिल्डर्स, बिल्डर से, बिल्डिंग्स और कंस्ट्रक्शन वर्कर से, ठीक है ना। सेस कितना रहेगा? मैक्स मिनिमम 1% और मैक्सिमम 2% of project cost, construction cost, ठीक है ना, उसका वो आपको देना है। और इसकी सेल्फ असेसमेंट के लिए 60 दिन का टाइम दिया जाएगा आफ्टर कंप्लीशन ऑफ, ठीक है ना। और स्टेट एक वेलफेयर बोर्ड बनाएगी जिसमें मैक्सिमम 15 मेंबर्स होंगे, ठीक है ना। तो ये बेसिकली हमने ये पढ़ा था, ये थे आ, क्या कहते हैं जो अभी तक के प्रोविजंस थे, ठीक है ना। फिर देख और देख लेते हैं, ठीक है। फिर हमने देखा चैप्टर नाइन, चैप्टर नाइन में social security for unorganised worker, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट था। इसकी भी प्रावधान कब लागू होंगे, जब दस से ज्यादा वर्कर होंगे किसी एस्टेब्लिशमेंट में। इसमें सेक्शन एक सौ नौ हमने इंपॉर्टेंट था, जो कि सोशल सिक्योरिटी फंड की बात करता है for gig and platform worker, ठीक है ना। ये सेक्शन एक सौ नौ आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और फिर इसके अंदर क्या और क्या कहा गया है चैप्टर नौ के अंदर कि दो बोर्ड बनेंगे, एक नेशनल लेवल पे नेशनल सोशल सिक्योरिटी बोर्ड बनेगा, इसको सेंट्रल गवर्नमेंट बनाएगी, और एक स्टेट लेवल पे बनेगा, ठीक है। तो इसका जो हेड चेयरपर्सन होगा वो क्या होगा, union minister of labour and employment, ये इसका चेयरमैन होगा। और वाइस चेयरमैन कौन होगा, जो सेक्रेटरी होगा। और टोटल मेंबर कितने होंगे, पैंतीस इसमें होंगे, और स्टेट वाले में क्या हो जाएंगे, अट्ठाईस हो, ठीक है। और इसका जो फिर हमने देखा चैप्टर ट्वेल्व, चैप्टर ट्वेल्व में क्या था कि कौन इसको जुरिस्डिक्शन क्या है, कौन इसकी सुनवाई कर सकता है केसेस की, तो मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट और judicial magistrate of first class, ये इनकी सुनवाई कर सकते हैं, ठीक है ना। और फाइन क्या है, मैक्सिमम तीन साल की जेल, मिनिमम एक साल की जेल या एक लाख रुपए। और ग्रेचुटी में कम है सजा, छह महीने की और पचास हजार। तो ये मोटा मोटा हमने इसके अंदर देखा था, ठीक है ना। राइटिंग थोड़ी ऐसी, पर रिवीजन करने का ये तरीका है, आप बाकी डिटेल में देखना चाहते हो तो दोबारा से देख लेना, है ना भाई। तो अगला लास्ट कोड देख लेते हैं हम, occupational safety health and working condition code twenty twenty, व्यावसायिक सुरक्षा स्वास्थ्य और काम करने की स्थिति का कोड दो हज़ार बीस। तो देख लेते हैं लास्ट वाला, ये इतने इंपॉर्टेंट है और ज्यादा बड़ा नहीं है पर ये, ठीक है, तो फटाफट कर लेंगे इसे कवर। तो इसमें तेबर तेरह LABOUR LAWS हैं जिनको कि अमेलगमेट किया गया है, ठीक है ना। ये सारे उनमें से कुछ मैंने लिख दिया, factories act, mines act, plantation act, labour act, plantation labour act, contract labour act, motor. तो अलग अलग व्यवसाय में जो लोग काम करते हैं ना, सिने वर्कर्स वाले जैसे हो गए, बीड़ी सीगर, जर्नलिस्ट, ये सारे जो एक्ट इनके अलग अलग थे ना, ऑक्यूपेशनल कंडीशन या वर्किंग कंडीशन के, इन सबको मिला दिया। तो ऐसे तेरह एक्ट हैं, ठीक है ना। तो अलग अलग जो व्यवसाय में काम कर रहे हैं, जैसे मैंने कहा, उनको एक ही एक्ट में समान रूप से ट्रीट किया गया है। थोड़े अलग अलग प्रोविजंस अलग से डाले हैं, पर वो एक ही जगह कर दिए हैं, सबकी जो कंप्लायंस है सेम कर दी है। तो वही मोटिव है इसमें, ठीक है ना। सेम बताया था आपको मैंने, सिर्फ दो हज़ार उन्नीस वाले में वेज वाले में क्या है, नौ चैप्टर हैं, बाकी सब में कितने हैं, चौदह चैप्टर, और इसमें भी चौदह चैप्टर हैं और एक सौ तैंतालीस सेक्शन।
इसमें मिनिमम अप्लाई, ये जो इसके प्रोविजंस है ना, ये अप्लाई करते हैं टेन प्लस वर्कर्स के लिए, मिनिमम वही टेन प्लस। सिर्फ अभी तक हमने ईपीएफ में पढ़ा है जो कि बीस प्लस वर्कर्स हैं, इसमें दस प्लस ही हैं। अलग अलग जो मैं अगली स्लाइड में आपको दिखाऊंगा वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें डायरेक्ट पक्का क्वेश्चन आएगा, वो मैं आपको बताता हूँ कि अलग अलग कंडीशंस जो इसको ओवरऑल इस कोड की इंप्लीमेंटेशन के लिए दस वर्कर चाहिए, लेकिन कुछ स्पेसिफिक है जैसे कैंटीन के लिए, क्रच के लिए मिनिमम कितने होने चाहिए, वो अगली स्लाइड में बताऊंगा, वो अलग अलग है, वो देख लेना, ठीक है ना। माइंस के केस में और डॉक्स के केस में ये एक वर्कर भी होगा ना तो भी ये लागू होंगे इसके प्रोविजंस। एक्सक्लूड अप्रेंटिसेस, तो अप्रेंटिसेस का मैं आपको लास्ट में बताने वाला हूँ दो तीन स्लाइड में, अप्रेंटिस एक्ट 1961, तो अप्रेंटिसेस के क्या प्रोविजन है वो इससे एक्सक्लूडेड है, ठीक है ना। सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट एम्प्लॉयज भी इसमें से इंक्लूड। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, इसमें से डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा, ठीक है ना। तो पांच छह जो नीचे मैंने तीन हाईलाइट करे ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो factory related provisions in case of factories utilising power, तो फैक्ट्री रिलेटेड जो प्रोविजंस है इसके अंदर, फैक्ट्री एक्ट के जो इसमें अमेलगमेट किए हैं, उस केस के अंदर अगर वो प्रोविजन लागू करने हैं तो अगर फैक्ट्री पावर यूज करती है, बिजली यूज करती है, तो मिनिमम वर्कर है ट्वेंटी प्लस, और अगर पावर नहीं यूज करती है तो मिनिमम है फोर्टी प्लस। कॉन्ट्रैक्ट लेबर के जो प्रोविजन है वो मिनिमम पचास प्लस होंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्रैच मिनिमम कब चाहिए फैसिलिटी, मिनिमम पचास plus worker. Canteen minimum canteen होनी कंपलसरी कब हो जाएगी अगर सौ से ज्यादा वर्कर है। वेलफेयर ऑफिसर मिनिमम ढाई सौ वर्कर है। बहुत इंपॉर्टेंट है, स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। इसमें से क्वेश्चन बन सकता है कि कैंटीन के लिए कितने हैं भाई, सौ से ज्यादा चाहिए, क्रच के लिए पचास से ज्यादा, वेलफेयर ऑफिसर ढाई सौ से ज्यादा। ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है, ये देख लेना, स्क्रीनशॉट ले लो। Establishment are required to register within 60 days with जो इस कोड के अंतर्गत कहा था, जब ये लागू हो जाएगा उसके 60 दिन के अंदर अंदर आपको अपनी एस्टेब्लिशमेंट को या फैक्ट्री को रजिस्टर करना पड़ेगा रजिस्ट्रेशन ऑफिसर के साथ, ठीक है। इसके लिए एक पोर्टल बनाया गया है इलेक्ट्रॉनिक रजिस्ट्रेशन के लिए, श्रम सुविधा पोर्टल। तो ये नाम पूछ सकते हैं कौन से पोर्टल के आप रजिस्टर कर सकते हैं O S H W code के अंदर, तो श्रम सुविधा पोर्टल पे आप रजिस्टर कर सकते हैं। और इस पर रजिस्टर करने के सात दिन बाद, मिनिमम सात दिन के अंदर अंदर आपको ये मैक्सिमम सॉरी सात दिन के अंदर अंदर सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन आपका मिल जाएगा ऑनलाइन ही, ठीक है। पोर्टल का नाम याद है, याद रखना, इंपॉर्टेंट है। Establishment are required to inform within registering of within thirty days of close करनी है अगर आपने तो मिनिमम आपको इसके अंदर तीस दिन के अंदर अंदर क्लोज करने के बाद आपको बताना ही पड़ेगा कि हमने क्लोज कर दिया टू the registration officer, ठीक है। The employer shall within 30 days of commencement and completion of work intimate to the inspector cum facilitator. तीस दिन के अंदर अगर वो काम खत्म हो गया तो तीस दिन के अंदर इंस्पेक्टर कम फैसिलिटेटर को बताना पड़ेगा। वो तीस दिन वाला प्रोविजन है क्लोजर। और वही है इंस्पेक्टर को इंस्पेक्टर कम फैसिलिटेटर बोल दिया, जो कि इंक्वायर करेगा एक्सीडेंट्स को और इंस्पेक्शन करेगा, ठीक है। National occupational safety and health advisory board बनाया जाएगा, ठीक है। एडवाइजरी बॉडीज ओएसएच की नेशनल और स्टेट लेवल पे दोनों होंगी, तो बस एक बोर्ड बनाया जाएगा नेशनल लेवल पे और एडवाइजरी बॉडीज होंगी स्टेट पे भी और नेशनल लेवल पे भी, जिनका की टर्म होगा तीन साल का सारी बॉडीज का, ठीक है। तो टर्म पूछ सकते हैं मैं कितना है, तीन साल है। सेफ्टी कमेटी, कमेटी तो सेफ्टी कमेटी ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी कॉन्स्टिट्यूशन में आगे आपको बताऊंगा कि सेफ्टी कमेटी बनाई जाएगी हर एस्टेब्लिशमेंट में, जिसमें कि मेंबर्स होंगे वर्कर्स और एम्प्लॉयर्स दोनों ही, ठीक है। तो safety committee consisting of employers and worker where कहाँ पे बनाई जाएंगी, मिनिमम 500 वर्कर होंगे तो ही सेफ्टी कमेटी बनेगी, बहुत इंपॉर्टेंट है। माइन के अंदर 100 से 100 से ज्यादा होगी तो बनेगी। हजार्डस प्रोसेस होगा, खतरनाक प्रक्रिया होगी तो 250 या 250 से ज्यादा, और बिल्डिंग एंड कंस्ट्रक्शन वर्कर के केस में 250 या 250 के ज्यादा। इन सारे केसेस के अंदर ओवरऑल नॉर्मल केस में 500, माइंस में 100, हजार्डस में 250, बिल्डिंग एंड कंस्ट्रक्शन में 250। तो ये याद रख लेना, स्क्रीनशॉट ले लो, इसमें से भी पूछा जा सकता है, ठीक है। जैसे वो क्रैच और कैंटीन वाला था ना, इसमें से आपको ये वाला याद करना है, स्क्रीनशॉट ले लो इसका। मेजर प्रोविजंस आ जाते हैं, ज्यादा नहीं है, थोड़े से खत्म करते हैं इसको फटाफट, ज्यादा टॉपिक है नहीं इसमें, ठीक है ना। तो no worker should be allowed to work more than eight hours a day. पहले 9 घंटे था, ठीक है, मैक्सिमम, अब 8 घंटे कर दिया गया है इस कोड के अंदर। तो एक उसमें 8 घंटे से ज्यादा काम नहीं करा सकते आप किसी से, नॉर्मल वर्कर से, ठीक है। और एक हफ्ते में 6 दिन से ज्यादा, 6 डेज अ वीक, इससे ज्यादा काम नहीं करा सकते। एक दिन में 8 घंटे और 6 days a week. Over time, ये हमने पहले भी एक कोड में पढ़ा था कि ओवर टाइम कितना है, ट्वाइस, 2 गुना ओवर टाइम रेट जो होगा वो ट्वाइस, और उसमें था कि रिटर्न कंसेंट भी चाहिए, तो इसमें भी चाहिए रिटर्न कंसेंट चाहिए, 2 गुना होगा, 2 टाइम्स, ठीक है ना। हाँ, और तो जो वर्किंग वुमेन है ना, तो उनका जो अग्री करती हैं काम करने को 7 बजे के बाद शाम को या सुबह 6 बजे से पहले, तो उनको परमिशन दे दी गई है इसके अंदर, तो वो उनका कंसेंट चाहिए बस इसके अंदर ये दिया गया। All benefits are applicable to contract labour extended to interstate migrant labours, तो ये सबके लिए लागू रहेंगे। जैसे फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट वाले पीछे में थे ना, तो वैसे ही कॉन्ट्रैक्ट लेबर और इंटरस्टेट माइग्रेंट लेबर्स के लिए भी ये रहेंगे। Worker who have worked more than 180 days in a calendar is entitled to 1 day. हाँ, तो कैजुअल अर्न लीव का प्रोविजन है, ठीक है। तो अर्न लीव का इसमें दिया गया है कि अगर एक साल में आप 180 दिन से ज्यादा काम करते हैं, कर चुके हैं, तो हर 20 दिन के वर्क के बदले आपको एक दिन की छुट्टी अर्नड लीव मिल जाएगी, ठीक है। ईएल का प्रोविजन बोलते हैं।
लास्टली ऑफेंसेस एंड पेनल्टीज देख लेते हैं, ठीक है। तो अगर अगर कोई एम्प्लॉय की डेथ हो जाती है तो उसके लिए दो साल की सजा दी जाएगी और पांच साल पांच लाख का फाइन या दोनों, ठीक है। ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ इंस्पेक्टर, अगर कोई इंस्पेक्टर को आप ऑब्स्ट्रक्ट करेंगे तो तीन महीने और एक लाख का फाइन। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फाइन पूछेंगे नहीं यार, ठीक है। नॉन मेंटेनेंस ऑफ रजिस्टर एंड रिकॉर्ड पचास हजार, ये रजिस्टर वाला एक बार ही देख लेना, पचास हजार और दो लाख का फाइन हो सकता है, पचास लाख से दो, पचास हजार से दो हजार। Appri government to establish social security fund fund, ये अनऑर्गेनाइज वर्कर्स का हमने देखा है कि फंड बनाना है, ठीक है ना। तो जो ये फाइन वाइन लगाएंगे ना तो वो सारा फाइन भी, जैसे सीएसआर वाला भी उसके अंदर जा रहा है पैसा, और फाइन जो इसके अंदर लगेंगे वो भी पैसा अनऑर्गेनाइज वर्कर्स के फंड के अंदर जाएगा। तो दोस्तों ये चार हमारे इंपॉर्टेंट कोट्स हैं जो कि हमने देखे आज के वीडियो में। लास्टली मैं आपको बता देता हूँ अप्रेंटिसेस एक्ट तो 1961 जो मेरे को इसमें लगा इंपॉर्टेंट है, जो कि कोड्स में मेंशन नहीं थे जिसके प्रावधान। तो apprentices should be minimum age of 14 year, 14 साल मिनिमम एज होनी चाहिए उसकी, ठीक है ना। और ड्यूरेशन ऑफ अप्रेंटिस कितने महीने से कितने महीने तक हो सकती है। अप्रेंटिस होता है बेसिकली ट्रेनिंग के लिए, ट्रेनिंग के अंदर स्टाइपेंड मिलता है जो, ठीक है ना। तो 14 साल एज होनी चाहिए, 6 से 4 साल तक की मैक्सिमम अप्रेंटिस हो सकती है, ट्रेनिंग हो सकती है, ठीक है। और उसको छुट्टी कितनी मिलेगी, कैजुअल लीव मिलेंगी 12 दिन की, मेडिकल 15 दिन की, और एक्स्ट्राऑर्डिनरी लीव मिलेंगी 10 दिन की एक साल के अंदर। तो ये इंपॉर्टेंट है, तो ये याद है। स्टाइपेंड रेट जो होगा which is not less than the prescribed minimum rate, ठीक है। तो दोस्तों ये अप्रेंटिसेस का इतना ही आपको याद रखना है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, देख लो, इंपॉर्टेंट लगे मेरे को प्रोविजंस तो मैंने डाल दिए। बाकी देखो मेरे पास सारे बने पड़े हैं, मैटरनिटी एक्ट, ये सब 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 मैंने इसके बना रखे हैं, फैक्ट्रीज एक्ट, लेकिन ये मैं आपको दिखाना नहीं चाहता, आप इससे ना कंफ्यूज हो जाओगे, क्योंकि मैं आपको एक्स्ट्रा मटेरियल देना नहीं है, मेरा मोटिव ही नहीं है कि वो कि आपको सारा एक्स्ट्रा मटेरियल दो, वही देना है जो इंपॉर्टेंट है। अगर आपको लगता है कि वो वाले एक्ट भी पूछ सकते हैं भाई, तो आप कि, किसी और सोर्स से या ऑनलाइन पढ़ सकते हैं। मैं आपको नहीं देना चाहता पर्सनली, मेरा व्यू टाइम बढ़ेगा पर मेरे को उससे कोई फर्क नहीं है। मेरे को सिर्फ यह है कि इंपॉर्टेंट टॉपिक ही देना है आपको, तो वो मैंने आपको इसके अंदर दे दिया। मेरे हिसाब से इतना ही काफी है LABOUR LAWS में से। जैसे कि मैंने कहा आपको लॉयर नहीं बनाना उन्होंने, इंपॉर्टेंट रिसेंट ही पूछेंगे आपसे, तो इसमें से एक मैक्सिमम क्वेश्चन बनने चाहिए। इसके अलावा पढ़ना चाहते हैं तो वो आपके ऊपर है, मैंने तो उस पर मेहनत कर रखी है, पूरे बना रखे हैं, पर वो मैं आपको शेयर नहीं करना चाहता क्योंकि मेरे हिसाब से वो आपको कंफ्यूज ही करेगा और बेनिफिट उसका कुछ होगा नहीं। तो दोस्तों ये तो हमारा आज का वीडियो वीडियो यहाँ तक देखा ही है तो मेरे को डेफिनेटली पता है आपको हेल्पफुल रहेगा, एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस बनेंगे और आपको लगता है मैंने कुछ मेहनत की है, जैसे मैंने कहा अगर ये दो घंटे का वीडियो है तो इसमें कम से कम दस या बारह घंटे तो लगते ही हैं इसको बनाने में, मेहनत करनी पड़ती है। तो उसके रिवॉर्ड के लिए आप प्लीज एक लाइक दबा दो, अपने दोस्तों से शेयर कर दो और सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि वो एक एक्चुअल रिवॉर्ड होता है हमारा इतनी मेहनत करने का। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। मैं आप दो टॉपिक्स और सोच रहा हूँ जो कि आपको मैराथन के फॉर्म में या कंप्लीट वीडियो के फॉर्म में लाऊंगा, कंप्यूटर से रिलेटेड बेसिक्स।
ठीक है ना, APFC और EO AO के कंप्यूटर्स, प्लस एक और लाऊंगा मैं अकाउंटिंग से रिलेटेड, अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग वाला, ठीक है ना। ये जनरली जो साइंस बैकग्राउंड वाले हैं उनके लिए थोड़ा अच्छा रहेगा वीडियो, क्योंकि उनको इसमें दिक्कत आ सकती है। तो मैं बेसिक बताऊंगा आपको बहुत ही आसानी से, जो सिंपल लैंग्वेज में, क्योंकि मैं खुद एक साइंस बैकग्राउंड का हूँ, बट एमबीए में मैंने सीखा था और मेरे को ये डेफिनेटली चैलेंजिंग लगा था अकाउंटिंग और ऑडिटिंग, बट उसके बाद मेरे को इतना अच्छा लगने लगा कि मैं एमबीए में मैंने मेजर ही फाइनेंस में ले लिया। तो ये आप मत देखना, भूलना, इसके लिए आप सब्सक्राइब कर लो, घंटी बजा लो, जिससे नोटिफिकेशन आपको मिल जाए टाइमली, ठीक है। तो ये दो मैं वीडियो लाने की पूरी कोशिश करूंगा। और इसके अलावा अगर टाइम बचेगा तो हाँ, एक जून वाला भी रहता है यार करंट अफेयर्स, वो भी मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ जून के एंड तक आपको दे दूँ लास्ट वीक में, ठीक है। तो ये वाला भी बचेगा, ये तीन मैं आपको दे दूंगा, ये तो पक्का है। इसके अलावा अगर टाइम बचेगा तो मैं डेफिनेटली आपसे शेयर करूंगा। कमेंट में आप अगर आपको कुछ स्पेसिफिक पूछना है तो आप पूछ सकते हैं, डेफिनेटली मैं आपकी हेल्प करूंगा। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and as always happy learning.